नमस्कार, कैसे आप सभी लोग। स्वागत है आप सभी का agri toppers academy में। GENETICS और PLANT BREEDING की चौथी कक्षा है और आज हम लोग मेंडल, जो कि फादर हैं अपने जीपीबी के, GENETICS के फादर हैं, और उनके विषय में और उनके नियम के बारे में सारी जानकारी आज ले लेंगे। ठीक है, तीन classes इससे पहले आप हो चुकी हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो जाकर पहले उनको देख लेंगे। ठीक है, जिससे आपको बेहतर तरीके से GENETICS अच्छे से समझ में आ जाएगी। तो मेंडल के नियम की अगर मैं बात करूं तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने 22 जुलाई 1822 को ग्रेगर जॉन मेंडल का जन्म हुआ था। एक फार्मर परिवार से आते हैं। विलेज इनका मराविया नियर ब्रून इन ऑस्ट्रिया। कह रहा ब्रून शहर के पास एक मराविया नाम का गांव था, वहां इनका जन्म हुआ था। कहां पर? ऑस्ट्रिया। ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रिया है, चेक गणराज्य ऑस्ट्रिया के आसपास इनका जो है जन्म हुआ था। जो कि आज के टाइम पर जहां इनका जन्म हुआ था वो कहां आता है? चेकोस्लोवाकिया में आज के टाइम पर ये आता है। His brief history is as follows. कैसे है इनकी हिस्ट्री जरा देखा जाए अगर, तो जन्म इनका होता है 22 जुलाई 1822 को। कहां पर? हेनजेनडॉर्फ। कहां पर? ब्रून, ऑस्ट्रिया। आप याद कर लो, बहुत ज्यादा याद करने की और आवश्यकता है नहीं। ठीक है, 1840 में ग्रेजुएटेड फ्रॉम द जिम्नोस्पियम ट्रॉपी, यहां से इन्होंने ग्रेजुएशन किया। 1847 में ऑर्डेन्ड एज अ प्रीस्ट, ये क्या हुए, जो पादरी के रूप में एक चर्च में जो है स्टार्ट किया इन्होंने काम। 1849 में appointed as substitute science teacher in Jenem high school. Jenem high school में इन्होंने एक हाई स्कूल टीचर के तौर पर काम किया, सब्स्टिट्यूट टीचर के तौर पर काम किया। 1851 से तिरपन के बीच में ही was sent by Montessori authorities to the University of Vienna for studies in science. इनको जो है मॉन्सेंट्री अथॉरिटी ने यूनिवर्सिटी ऑफ वियना यानी ऑस्ट्रिया में जो यूनिवर्सिटी थी वहां पर जो है साइंस की हायर स्टडी के लिए भेज दिया। 1854 में ही joined the Brunn modern school as teacher of physics and natural history. Physics और नेचुरल हिस्ट्री के टीचर के रूप में इन्होंने ज्वाइन किया। 1857 में ही began to collect peas seed for the experiment from all over Europe. Europe से इन्होंने मटर के दानों को कलेक्ट करना 1857 में स्टार्ट किया। बासठ में 1862 में become one of the founder member of natural history society of Brunn. Natural history society of Brunn की ये फाउंडर मेंबर के तौर पर 1862 में हो गए शामिल। 1866 में पब्लिश्ड रिसर्च पेपर, इनका रिसर्च पेपर, अच्छा कौन कौन सा इसमें याद करना है, सारी कहानी तो आपको याद करनी ही नहीं है। आपको जो याद करना है वो बेसिकली क्या याद करना है, देखो ये तो लंबी कहानियां हैं, सब नहीं याद करना है आपको। क्या सबसे पहले याद करना है, ये इनका जन्म कब हुआ, 22 जुलाई 1822 को इनका जन्म हुआ था। ठीक है, अगर पूछेगा इनका जो टाइम पीरियड था काम करने का वो कब से कब तक था, तो इन्होंने जो है जो काम किया तो 1866 में पहली बार अपना रिसर्च पेपर पब्लिश किया। ठीक है, 64-65 में इन्होंने अपना काम किया था कंप्लीट, और 66 में इन्होंने अपना रिसर्च पेपर पब्लिश किया।
और रिसर्च पेपर का टाइटल क्या था पूछा जाता है, एक्सपेरिमेंट ऑन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन। ये जो है क्या था, टाइटल था इनके रिसर्च पेपर का। Volume 4 of the proceeding of natural history society of Brunn, natural history society of Brunn के एक्सपेरिमेंट ऑफ प्लांट हाइब्रिडाइजेशन नाम से इन्होंने अपनी पत्रिका को प्रकाशित किया। शगुन गुड इवनिंग। 1868 में मॉन्सेंट्री ऑफ सेंट थॉमस में इनको इलेक्ट किया गया। अठारह सौ उनहत्तर में Heresium experiment on the natural history society, इन्होंने कई सारे एक्सपेरिमेंट जो है दिए, कई सारे एक्सपेरिमेंट के लेक्चर्स दिए, ठीक है, सब इंपॉर्टेंट नहीं है। 1873 में wrote last letter to the professor Nageli, professor Nageli को आखिरी पत्र इन्होंने 1873 में लिखा था। और उसके बाद 1990 में rediscovery of the Mendel's work, इन्होंने 1990 लिख दिया है, 1900 है मे बी, एक सेकेंड यहाँ मिसप्रिंट हो गया है, ध्यान देना, ये 1900 है। इनकी डेथ कब हुई? अठारह सौ चौरासी को, 6 जनवरी अठारह सौ चौरासी को इनकी डेथ हो गई थी। इसके बाद 1900 में rediscover of Mendel's work by Hugo de Vries in Holland, Netherland आज के टाइम पर कहा जाता है, पहले हॉलैंड कहा जाता था। कार्ल कॉरेंस इन जर्मनी और सेरमार्क इन ऑस्ट्रिया, इन चार तीन लोगों ने मिलकर इनके मेंडल के नियम को रिडिस्कवर किया। तो मैंने इतनी लंबी कहानी बताई, इसमें क्वेश्चन कहां कहां से बनते सिर्फ उतना याद रखना है। मैंने कहा देखो भाई साहब, मेंडल के विषय में इतना जान लो कि इनका जो बर्थ हुआ था वो हुआ था 22 जुलाई 1822 को, ठीक है। वहीं अगर इनकी डेथ की बात करोगे तो वो हुई थी कब, 1884 में, 6 जनवरी कह लो, 6 जनवरी 1884 को। इनका जो रिसर्च पेपर पब्लिश हुआ था वो कब हुआ था ये आपको पता होना चाहिए। रिसर्च पेपर पब्लिश कब हुआ था, अठारह सौ छियासठ में, अठारह सौ छियासठ में पब्लिश हुआ था। कहां पब्लिश हुआ था, natural history society of Brunn, natural history society of Brunn में इनका नेचुरल पेपर जो है पब्लिश हुआ। और किस नाम से प्रकाशित हुआ था पहली बार ये पता होना चाहिए, एक्सपेरिमेंट्स ऑन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन। किस नाम से, experiment, experiments on plant hybridisation, इस नाम से इनका जो है क्या हुआ, एक्सपेरिमेंट पेपर पब्लिश किया गया, एक्सपेरिमेंट ऑन प्लांट हाइब्रिडाइजेशन नाम से। क्लियर, इतना आपको पता होना चाहिए। अठारह सौ चौरासी में इनकी डेथ हो जाती है और इनकी डेथ के बाद 1900 में, इनकी डेथ के 16 साल बाद 1900 में मेंडल के नियमों की पुनः खोज होती है, रीडिस्कवरी होती है। मेंडल के नियम की क्या होती है, रीडिस्कवरी होती है। रीडिस्कवरी होती है, कौन करता है, तीन साइंटिस्ट करेंगे, ह्यूगो डिब्रीज, कार्ल कारेंस और सेरमार्क। ह्यूगो ह्यूगो डिब्रीज जो कि जहां के ये यानी नीदरलैंड या हॉलैंड के रहने वाले थे, कार्ल कारेंस जर्मनी के, और सेरमार्क जहां के ये रहने वाले थे वहीं के यानी ऑस्ट्रिया के रहने वाले थे। ठीक है, मैंने बस तीन पॉइंट आपको बताए, आपको वही याद करने हैं। पहला इनका याद करना है जन्म, दूसरा याद करना है इनका रिसर्च पेपर, और तीसरा याद करना है इनका डेथ, और भाई साहब इसके बाद चौथा याद करना है रीडिस्कवरी। यही चार पॉइंट आपको याद करने हैं मेंडल के बारे में। इसके बाद अगर बात किया जाए मेंडल का कार्य, Mendel selected the garden pea Pisum sativum for the his experiment. He founded the garden pea plant as the most suitable material because of. क्यों इन्होंने गार्डन पी को चूज किया, क्या कारण था कि गार्डन पी पर इनका रिसर्च सक्सेस रहा? ऐसा नहीं कि पहले पहला इन्होंने जो है गार्डन पी नहीं सर्च किया था, पहला इन्होंने जो स्टार्ट किया था वो हॉक वीड पर पहली बार रिसर्च किया था। हॉक वीड पर किया था, लेकिन वो क्या हो गया था, फेल हो गया था। हॉक वीड पर फेल होने के बाद इन्होंने उससे कुछ सीखा और उसके बाद इन्होंने गार्डन पी को स्टार्ट किया। गार्डन पी पर जब इन्होंने स्टार्ट किया तो इन्होंने क्यों गार्डन पी को बाद में चुना, क्योंकि भाई साहब the garden pea easy to cultivate. पहले बात तो कल्चर करना, इसमें तैयार करना, खेत को बनाना बहुत आसान था, ठीक है। लाइफ साइकिल बहुत छोटा था, इसलिए कई जनरेशन तक का ये रिकॉर्ड आसानी से अपने पास रख सकते थे। आराम से तीन महीने में फसल तैयार हो जाती है, तो पूरा लाइफ साइकिल इनके पास बना रहेगा। It had highly self pollinated, self pollinated flower है, ठीक है, सेल्फ पॉलिनेटेड फ्लावर है तो क्रॉस पॉलिनेशन यहाँ पर बहुत कम होगा। तो यहाँ पर जो है इनको जैसे बीजों में क्या होता है, अगर क्रॉस पॉलिनेशन हो जाएगा तो उसको बचाने के लिए बहुत सारी व्यवस्थाएं करनी पड़ती हैं, तो वो इनको यहाँ पर नहीं करनी पड़ी। Well defined contrasting heritable character, बहुत ज्यादा डिफाइंड कॉन्ट्रास्टिंग हेरिटेबल कैरेक्टर था, यानी सात कैरेक्टर्स यहां पर नजर आ रहे थे, सबके जो है कॉन्ट्रास्टिंग कैरेक्टर थे। या शेप की अगर बात करूं तो राउंड भी है मटर, तो रिंकल्ड भी है। कॉटिलेटन कलर की बात करूं तो येलो है, ग्रीन है। पॉड कलर की बात करूं तो वो भी येलो और ग्रीन है। तो ऐसे इन, इनके पास बहुत सारे क्या था, वेरिएशंस खूब मिल गई, ठीक है। और इमेस्कुलेशन करना यहां पर बहुत आसान था, और इमेस्कुलेशन के बाद हाइब्रिडाइजेशन करना भी आसान था। इस वजह से जो है इन्होंने मटर के प्लांट को चूज किया। Mendel selected the seven pair of contrasting character of his study. मैंने कहा सात जो है जोड़ी लक्षणों को इन्होंने चुना, कौन कौन सा कैरेक्टर था, और उसमें जो है देखो ट्रेट और ये दोनों हमारे जो है, इन्हें हम अगर ट्रेट और कैरेक्टर दोनों का मतलब लक्षण होता है, लेकिन ट्रेट का मतलब, कैरेक्टर का मतलब क्या है कि आकार, सीड का, सीड का आकार ये है कैरेक्टर, राउंड होगा या रिंकल्ड ये है उसका ट्रेट, ठीक है, राउंड होगा या रिंकल्ड ये है ट्रेट। तो ट्रेट हमारे डोमिनेंट रिसेसिव दो प्रकार के थे, कैरेक्टर हमारा इन्होंने लिया, तो सात कैरेक्टर बेसिकली इन्होंने लिए। सीड के तीन कैरेक्टर थे, एक तो सीड का आकार पहला लिया, सीड का शेप क्या होना चाहिए, ठीक है। जब इन्होंने रिसर्च करना स्टार्ट किया तो पहला देखा कि सीड का शेप क्या होना चाहिए, कॉटिलिडन का कलर सीड के क्या होना चाहिए, और सीड कोट का कलर क्या है, यानी सीड के जो बाहरी आवरण है उसका कलर क्या होना चाहिए।
शेप इन्होंने देखा सीड का कि भाई साहब राउंड और रिंकल्ड, यानी गोल या झुर्रीदार हो सकता है। कॉटिलिडन का कलर येलो ग्रीन हो सकता है। सीड कोट का कलर जो है ग्रे या व्हाइट हो सकता है। तो इन्होंने तीन क-, ये लिए जिसमें राउंड, येलो और ग्रे डोमिनेंट था, रिंकल्ड, ग्रीन और व्हाइट जो है क्या था, रेसेसिव था। पॉड में भी तीन कैरेक्टर्स लिए, pod shape, pod colour, position of pod. Pod shape में इन्होंने इन्फ्लेटेड लिया और कंस्ट्रिक्टेड लिया, ठीक है। पॉड कलर में इन्होंने ग्रीन लिया, पोजीशन में एक्सियल लिया और पॉड कलर में येलो और टर्मिनल भी पोजीशन में लिया। प्लांट हाइट इन्होंने टाल और ड्वार्फ ली। तो कुल मिला के इन्होंने इतने लक्षणों पर जो है सात कैरेक्टर्स जो है चुने मेंडल ने, ठीक है। Before the Mendel's work several works conducted the heritable experiment, hybridization work, but they were failed. Those workers considered the individual as a whole complex of character, where the Mendel succeed was mainly based on the fact that he selected a single character one time. देखो जब बाकी सारे लोग, जब मेंडल के पहले जो लोग काम करते थे हाइब्रिडाइजेशन पे, वो क्या करते थे, एक साथ सातों कैरेक्टर लेके चल रहे हैं, तो वहां पर क्या होता था, समस्याएं पैदा होती थी, ठीक है। उनको उनकी जो थ्योरीज है उनको रखने में समस्याएं पैदा होती थी। लेकिन मेंडल सक्सेस रहे क्योंकि मेंडल ने क्या किया, एक टाइम पर एक ही कैरेक्टर को लेकर उन्होंने रिसर्च किया अपना, इस वजह से उनकी सक्सेस रही रिसर्च, ठीक है। रीजन ऑफ मेंडल सक्सेस क्यों, क्या क्या कारण थे? पहला तो considered on the trait character one time, एक, एक या दो कैरेक्टर इन्होंने एक बार में लिया। Select contrasting opposite pair of characters, अलग अलग तरीके के कैरेक्टर लिए, ठीक है, जो कि अलग अलग क्रोमोसोम पर भी डिपेंडेंट थे। All character are were depend independent of each other, सारे कैरेक्टर्स एक दूसरे से क्या थे, अलग अलग थे, इंडिपेंडेंट थे। Characters were present on the different chromosome. भाई साहब यहां पर आप देख रहे हो सात लक्षण इन्होंने लिए हैं और ये सात लक्षण अलग अलग चार क्रोमोसोम पर बेस्ड थे। कहां पर? चार क्रोमोसोम्स पर बेस्ड थे। ऐसा नहीं कि एक ही क्रोमोसोम पर ये सातों कैरेक्टर्स थे, ठीक है, अलग अलग क्रोमोसोम के अलग अलग जीन पर जो है ये सातों लक्षण नजर आ रहे थे। चार प्रकार के क्रोमोसोम थे जिसमें सात लक्षण ये थे, ठीक है। अच्छा, एक्यूरेट अकाउंट ऑफ एक्सपेरिमेंट, इन्होंने क्या किया पूरा, चूंकि मैथमेटिक्स के भाई साहब जानकार थे स्टेटिक्स के, तो इन्होंने क्या किया उसका पूरा एक्सपेरिमेंट का डाटा मैथमेटिकल फॉर्म में एक्यूरेट अकाउंट लिख के रखा। Used appropriate symbol, sign and terminology, इन्होंने सही सिंबल, साइन और टर्मिनोलॉजी का प्रयोग किया, इसी वजह से फाइनली मेंडल सक्सेस रहे। मेंडल ने ऑब्जर्व क्या किया, अब ये कहानी जैसे इन्होंने लिखी है वैसे हम तो समझाएंगे नहीं आपको, हम आपको बताएंगे मेंडल के ऑब्जर्वेशन क्या क्या मिले, ठीक है। तो Mendel cross the tall plant with the dwarf plant. पहला अगर इन्होंने देखा कि टाल प्लांट को ड्वार्फ प्लांट से इन्होंने क्रॉस कराया तो एफ वन जनरेशन में सारे टॉल नजर आएंगे। The initial cross between two varieties is called the parent और पी वन, ठीक है, generation and their offspring where the seed from और the plant is called F one यानी filial generation. The succeed generation produced from the offspring F one is and called F two generation. देखो इन्होंने कहा कि जब हमने एक प्योर टाल, ये कैसा है, टाल प्लांट है, और एक प्योर ड्वार्फ, इसका क्रॉस कराया, तो पहली जनरेशन जो हमारी एफ वन जनरेशन बनकर आई, इस एफ वन जनरेशन में जितने भी प्लांट हुए, आल प्लांट्स कैसे नजर आएंगे? आल प्लांट, चूंकि ये एफ वन यहां नहीं लिखे, यहाँ जो जीनोम बन रहा है वो लिखते हैं, तो जीनोम यहाँ क्या बनेगा, कैपिटल टी स्मॉल टी सारे बनेंगे। तो ये आल प्लांट्स हमारे कैसे नजर आएंगे, टॉल नजर आएंगे, ठीक है। दोनों में सब में एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी है, लेकिन दिखेंगे कैसे, सारे टॉल दिखेंगे। क्यों सारे टॉल दिखेंगे? क्योंकि कैपिटल टी क्या है, डोमिनेंट कैरेक्टर है। ये क्या है, डोमिनेंट है। तो जो डोमिनेंट होता है वही हेटेरोजाइगस में नजर आता है, ठीक है। ये रिसेसिव है। अब ये तो मैंने कल क्लास में बता ही दिया था डोमिनेंट रिसेसिव क्या होता है, ठीक है। अच्छा, फिर जब इन्होंने इसकी सेल्फिंग करवाई, क्या करवाई, सेल्फिंग करवाई। सेल्फिंग का मतलब समझते हो, कैपिटल टी स्मॉल टी का cross capital T small T से करवाया, तो क्या बनेगा, एक तो बनेगा capital T capital T, capital T capital T बनेगा, दूसरा कैपिटल टी स्मॉल टी बनेगा, तीसरा स्मॉल टी कैपिटल टी बनेगा, क्या बनेगा, स्मॉल टी कैपिटल टी बनेगा, चौथा क्या बनेगा, स्मॉल टी स्मॉल टी बनेगा। यही चार बनेंगे, ठीक है। यानी ये हमारा हो गया, ये तो टॉल दिखेगा ही दिखेगा। ये दोनों हमारे जो हाइब्रिड जैसे दिख रहे हैं, दोनों में दोनों तरीके के लक्षण, ये दोनों भी टॉल दिखेंगे। ये हमारा सिर्फ एक ड्वार्फ दिखेगा। तो आपने देखा यहां पर अगर कैरेक्टर आप देखोगे तो तीन कैरेक्टर नजर आ रहे हैं आपको, one ratio two ratio one तो हमारा नजर आ रहा है क्या, जीनोटिपिक रेशियो, क्या नजर आ रहा है, जीनोटाइप। एक हमारा जो है ये दिख रहा है कैपिटल टी कैपिटल टी, दो हमारे दिख रहे हैं जिसमें एक कैपिटल और एक स्मॉल है, और एक हमारा ऐसा दिख रहा है जिसमें दोनों स्मॉल है। लेकिन अगर आप देखोगे तो ये दोनों भी कैसे नजर आ रहे हैं, टाल, और ये एक भी टाल नजर आ रहा है। इसका मतलब अगर तीन रेशियो एक इसका क्या बनेगा, फिनोटिपिक कैरेक्टर दिखेगा। यानी पूरे हमारे, अब आपने देखा कि तीन हमारे क्या दिखेंगे, टॉल दिखेंगे, और एक सिर्फ हमारा क्या दिखेगा, ड्वार्फ दिखेगा। गुड इवनिंग रोली, ठीक है। यहां तक समझ में आ गया कि नहीं, बताओ जरा आप लोग, यहां तक क्लियर है? चलो अब हम लोग मेंडल के नियम सीधे सीधे पढ़ेंगे, फालतू की बातों में फंसेंगे नहीं हम लोग, ठीक है। कह रहे क्यों एक्सपेंड, पहले ये भी अच्छा जान लो क्यों मेंडल के जीते जी उनके कामों को कोई मान्यता नहीं मिल पाई, ये भी एक बात है। कह रहे मेंडल भाई बहुत बढ़िया आदमी थे, क्यों उनके जीते जी उनके कामों को मान्यता नहीं मिली, ठीक है। तो अठारह सौ चौरासी में ये जो है डेथ कर गए थे मेंडल, और तब तक मेंडल को बहुत ज्यादा कोई श्रेय मिला नहीं था। अठारह सौ चौरासी में उनकी डेथ हो जाती है, और उनके कामों को श्रेय कब मिलता है, उनके कामों को श्रेय मिलता है जब रीडिस्कवरी होती है इनके नियमों की उन्नीस सौ में। कह रहा although the Mendel did his brilliant work but due to the following reasons his work was not recognised till nineteen hundred। कह रहा उन्नीस सौ से पहले इनके कामों को कोई मान्यता नहीं मिली। आपके वीडियोस लाइव नहीं देख पाता हूं, बाद में देखता हूं, कोई दिक्कत नहीं है कुमार, समस्या नहीं है इसमें, आप जब भी पढ़ सकते हो, जब आपको समय मिलता है आप पढ़ लिया करो।
आपके फायदे के लिए क्लास है, उससे कोई दिक्कत नहीं है, आप लाइव देख रहे हो या बाद में देख रहे हो, ठीक है। चलो तो मैं क्या बता रहा हूं, क्यों भाई साहब, अच्छा देखो ऐसा था, अब आप मान लो आज के टाइम पर आप पीएचडी करके रिसर्च करना स्टार्ट करो किसी चीज पर और आप बहुत महान काम करके करो आप, ठीक है, फिर सोआन आपकी कभी डेथ होगी ही भाई साहब, कोई अमर पैदा नहीं हुआ है। अब आपकी मृत्यु के 20 साल बाद आपके कामों को रिकॉग्निशन मिल रहा है, तो कुछ तो समस्याएं रही होंगी। क्या समस्याएं रही होंगी जरा ये समझ लो आप। देखो पहली बात तो देखो ये बात आप अपने माइंड में बिठा के रखना कि जिसका जैसे भारत और भारत ब्रिटेन का गुलाम था, ठीक है, तो इस समय भारत का कोई साइंटिस्ट कोई बात कहे और ब्रिटेन का कोई बात साइंटिस्ट कहे तो ब्रिटेन के साइंटिस्ट की बात को ज्यादा वैल्यू मिलेगी, मिलेगी कि नहीं? तो जिस समय डार्विन का सिद्धांत आया था उसी समय पर मेंडल का सिद्धांत आया था। डार्विन ने हमारा सिद्धांत दिया था थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, और इधर हेरिडिटी की जो है उन्होंने अलग ही प्रिंसिपल चल रहे थे। तो मेंडल का जो नियम था उसी टाइम पर डार्विन से क्लैश हो रहा था थोड़ा बहुत, तो डार्विन के नियम को ज्यादा मान्यता मिली क्योंकि डार्विन रहने वाले थे कहां के, ब्रिटेन के, और मेंडल रहने वाले थे हमारे ऑस्ट्रिया के। और ऑस्ट्रिया किसका गुलाम था, ब्रिटेन का उस समय गुलाम था। इसका मतलब है भाई साहब due to the predominance and wider acceptability of Darwin's theory of continuous variation, the workers of that time were unable to understand the principle of heredity. समझ से परे हो गया इनकी, ठीक है, पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात, बायो वाले आज भी जान ही रहे हो, मैथ में बेचारे कमजोर हो जाते हैं, बायो जो पढ़ते हैं अच्छे से, क्योंकि मैथ और बायो वालों का थोड़ा क्लैश चलता रहता है। तो मैथ वाले जो है, अब इन्होंने क्या किया, due to the use of mathematical calculation and probability, इन्होंने मैथमेटिकल कैलकुलेशन और प्रोबेबिलिटी का बड़े पैमाने पर जो है बायोलॉजी में यूज किया, और जो कि उस समय के बायोलॉजिस्ट जो भी थे उनके पल्ले से बाहर हो गया, तो उनको समझ में नहीं आया। दूसरा रीजन ये था, the law his work were not accepted by the biologist, biologist did not know that the chromosomal behaviour and the phenomena of fertilization, ना फर्टिलाइजेशन के बारे में विधिवत जान रहे थे, ना क्रोमोसोम के बिहेवियर के बारे में विधिवत तब जान रहे थे, इस वजह से जो है इनके अध्ययन को बहुत ज्यादा मान्यता उन्होंने नहीं दी। He did not publish his work in the leading journals, और बहुत प्रभावी जर्नल उस समय की नहीं मानी जाती थी जो इन्होंने natural history society of Brunn में पब्लिश किया था। इसके अलावा जो है इन्होंने इनकी किसी भी बड़ी जर्नल में इनका प्रकाशन नहीं हुआ, इस वजह से इनके काम को बहुत ज्यादा रिकॉग्निशन नहीं मिल पाया। He failed to prove his experiment on Hieracium was suggested by professor Nageli. ठीक है, प्रोफेसर नगेली, हिरेशियम यानी क्या है, हॉकवीड। हॉकवीड पर इन्होंने प्रयास किया अपने एक्सपेरिमेंट को प्रूफ करने का। प्रोफेसर नगेली, नगेली ने कहा था कि हिरेशियम यानी हॉकवीड पर कर दो प्रूफ, तो ये किए और फेल हो गए। फेल होने का रीजन बाद में बताऊंगा। अभी हॉकवीड जो हमारा या हिरेशियम जो हमारा है, इसमें बेसिकली हमारा दो तीन चीजें ऐसी इन्वॉल्व हो गई थी जिसके कारण मेंडल के नियम यहाँ पर काम नहीं कर पा रहे थे। वो जब मैं अभी एक्सेप्शंस बताऊंगा वहां पर आपको बताऊंगा थोड़ा बहुत, ठीक है। मेंडल के नियम क्या थे, पहली बात तो ये जान लो। रिडिस्कवरी 1900 में हुई है, पता होना चाहिए किसने किसने किया था। ह्यूगो डिब्रीज ने किया था जो कि डच साइंटिस्ट थे या नीदरलैंड के थे। कार्ल कॉरेंस थे, कार्ल कॉरेंस थे जर्मनी के, और सेरमार्क थे हमारे ऑस्ट्रिया के, ठीक है। ये सात तीन साइंटिस्ट थे जिन्होंने सन 1900 में अठारह सौ चौरासी में इनकी डेथ के बाद 16 साल बाद जो है मेंडल के नियमों की रिडिस्कवरी की, और जिसके बाद मेंडल के नियमों को मान्यताएं मिली। बेसिकली अगर जेनेटिकली देखा जाए तो तीन जो है फंडामेंटल नियम माने जाते हैं मेंडल के। पहला है लॉ ऑफ सेग्रीगेशन और प्योरिटी ऑफ गैमीट, दूसरा है लॉ ऑफ डोमिनेंस और लॉ ऑफ यूनिफॉर्मिटी और फर्स्ट फेलियर। वैसे पहला तो इसके इसे कहना चाहिए और इसे कहना चाहिए दूसरा, और तीसरा हमारा है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट। लेकिन बेसिकली आप अगर देखोगे तो पहला नियम और दूसरा नियम में कोई खास अंतर है नहीं, अलग अलग है नहीं है, ठीक है। क्योंकि आप अगर देखोगे तो पहला नियम दूसरा नियम ये दोनों एक ही, अच्छे साइंटिस्ट की किताब में दो ही नियम आज के टाइम पर मेंडल को आपके मिलेंगे। ग्रेजुएशन के लेवल की कोई अच्छी किताब देखोगे आप तो वहां पर तीन नियम आपको नहीं, दो ही नियम लिखे हुए नजर आते हैं, ठीक है। F two three ratio one ratio होगी because capital T small T small T होगी। अच्छा बताता हूं मैं, अभी मेंडल के नियम बता रहा हूं ना, उसी में आपको ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है सिमरनदीप। अभी मैं आपको मेंडल के नियम बता रहा हूं, मेंडल के नियम जब मैं तीनों बताऊंगा एक एक करके एक्सप्लेन करूंगा। देखो लॉ ऑफ डोमिनेंस क्या कहता है, पहले जो नियम इन्होंने कहा लॉ ऑफ डोमिनेंस, समझो जरा। लॉ ऑफ डोमिनेंस इसे हिंदी में कहते हैं प्रभाविता का नियम। तो इन्होंने कहा जो डोमिनेंस होगा हेटेरोजेनस कंडीशन में वही अपना प्रभाव दिखाएगा। इन्होंने कहा अगर हम एक कैपिटल टी और एक कैपिटल टी और एक स्मॉल टी और एक स्मॉल टी का क्रॉस कराएं, जो कि हमारा इसमें कैपिटल टी हमारा जहां भी कैपिटल लेटर होता है वो डोमिनेंस है, ठीक है, और स्मॉल लेटर हमेशा हमेशा क्या होता है, रेसेसिव होता है। ये बात आपको पता होना चाहिए। तो ये हमारा टॉल है जो कि डोमिनेंस है, डोमिनेंट है, और ये हमारा क्या है, ड्वार्फ है जो कि क्या है, रेसेसिव है, ठीक है, अप्रभावी है। तो एफ वन जनरेशन में आप जितने भी कैरेक्टर बनाओगे, देखो एक कैपिटल टी इधर से ही जाएगा, एक स्मॉल टी इधर से ही आएगा, चाहे जितनी बार आप बनाओ, तो सारे पौधे हमारे कैपिटल टी स्मॉल टी वाले ही बनेंगे। ये क्लियर है भाई। एक इधर से चाहे ये वाला जा रहा हो, चाहे ये वाला जा रहा हो, और इधर से चाहे ये वाला आ रहा हो, चाहे ये वाला आ रहा हो, एक कैपिटल टी एक स्मॉल टी हर पौधे में रहेगा। इसे हम कहेंगे क्या, एफ वन। इसे क्या कहेंगे, एफ वन कहेंगे, ठीक है, फर्स्ट फेलियर जनरेशन कहेंगे। ये हमारा अब अच्छा डोमिनेंस का मतलब ही है कि एक भी कैपिटल टी जिसमें नजर आ जाए वो हमेशा कैसा दिखेगा, वो हमेशा दिखेगा टॉल, ठीक है। तो ये एफ वन में हमारा दिखेगा क्या, टॉल दिखेगा। क्लियर ये बात, ठीक है, ये हमें दिखेगा टॉल।
इसी को इन्होंने कहा लॉ ऑफ डोमिनेंस। इन्होंने कहा, क्या कहा, इसी को कहा लॉ ऑफ डोमिनेंस। मेंडल ने कहा एफ वन जनरेशन में हमारा सिर्फ वही लक्षण हमेशा नजर आता है जो हमारा क्या होता है, जो हमारा डोमिनेंट होता है, ठीक है। इसके बाद इसी को इन्होंने लॉ ऑफ डोमिनेंस कहा था। अच्छा, अब दूसरा को हम क्यों अलग से नाम नहीं देते हैं, या मतलब दो, दो ही नियम क्यों कहते हैं, क्योंकि इसी के आगे का नियम जो है, यहां से अगर आगे बढ़े हम तो यहां से आगे जब हम एफ टू की ओर मूव करेंगे तो वही हमारा लॉ ऑफ सेग्रीगेशन हो जाता है। चलो मैं बता देता हूं, सेकंड नियम बता के ही आपको बता देता हूं। दूसरे नियम को हम क्या कहते हैं, दूसरे नियम को कहते हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। क्या कहते हैं, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन, या दूसरे नियम को ही हम एक और नाम देते हैं law of purity of gamete. क्या कहते हैं, प्योरिटी ऑफ गैमीट। सेग्रीगेशन यानी अलग होकर, प्योरिटी ऑफ गैमीट यानी जो गैमीट हम स्टार्ट में लेकर चले थे वही हमको वापस मिल जाए। आप डोमिनेंस एंड जीन इंटरेक्शन को भी कवर कर दीजिएगा, टॉपिक शॉर्ट है, हाँ एकदम एकदम उसको कवर कर देंगे, ठीक है। लॉ ऑफ सेग्रीगेशन और प्योरिटी ऑफ गैमीट की अगर मैं बात करूं, जरा समझो, तो मैंने कहा था जब मैं capital T capital T small T small T का क्रॉस करवा रहा था तो एफ वन जनरेशन में सारे कैपिटल टी स्मॉल टी मिल रहे थे, जो कि हमें कैसे नजर आ रहे थे, टॉल नजर आ रहे थे। अब इसकी अगर हम क्या करवा दें, सेल्फिंग करवा दें, क्या करवा दें, सेल्फिंग करवा दें, यानी इसका इसी से क्रॉस करवा दें, तो भाई साहब हमको क्या नजर आएगा, कैपिटल टी स्मॉल टी का क्रॉस अगर हम क्या करा देंगे, कैपिटल टी स्मॉल टी से करा देंगे। तो मान लो ये हमारा पहले आगे वाला ले लेते हैं हम, सिर्फ आगे आगे वाला, तो ये हो गया कैपिटल टी कैपिटल टी, ठीक है। अब आगे वाला और इधर पीछे वाला लेंगे तो हो गया कैपिटल टी स्मॉल टी। अब इधर पीछे वाला और इधर आगे वाला लेंगे तो हो जाएगा फिर से cap small T capital T, ठीक है। और सबसे दोनों सेकेंड लेंगे तो स्मॉल टी स्मॉल टी हो जाएगा। क्लियर, ये चार हमारे बनेंगे। क्लियर। अच्छा, अब जरा समझो, मैंने कहा था एक भी कैपिटल टी आ जाएगा तो वो टॉल दिखेगा, यहां दोनों कैपिटल टी हैं, ऑब्वियस सी बात है टॉल होगा। यहां भी एक कैपिटल टी पीछे लिखा हुआ ये भी टॉल होगा, यहां भी एक कैपिटल टी दिखा हुआ ये भी टॉल होगा, यहां कोई कैपिटल टी नहीं है तो ये सिर्फ यही ड्वार्फ नजर आएगा, हमको बौना नजर आएगा। यानी हर तीन पौधे टाल होंगे तो एक पौधा ड्वार्फ होगा। यानी यहां पर अगर आपसे पूछेगा कि फिनोटिपिक रेशियो क्या है, क्या है फिनोटिपिक रेशियो, क्या है फिनोटिपिक रेशियो, तो आप कहोगे फिनोटाइप यानी जो हमको आंखों से नजर आ रहा है, तो आप कहोगे तीन हमको लंबे दिख रहे हैं, एक हमको बौना दिख रहा है, यानी फिनोटिपिक रेशियो क्या हो गया, थ्री रेशियो वन हो गया। ये बात समझ में आ गई, फिनोटिपिक रेशियो क्या हो गया, थ्री रेशियो वन हो गया। Sir I am MSc agriculture genetics plant breeding final student, MSc Meerut university के गवर्नमेंट कॉलेज से किया है, सेकेंड सेमेस्टर कोविड में खराब हो गया है, सही से पढ़ नहीं पाया हूँ। ऑल कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए सब्जेक्ट कैसे पढ़ूँ, कहाँ से पढ़ूँ?
आप अगर फुंदन सिंह वाली बुक पढ़ लोगे तो आप बहुत सफिशियंट रहेगा, कहीं भी आपको जीपीबी आपको देना रहेगा तो पर्याप्त वहां पर हो जाएगा। नेट की मैं बात नहीं कर रहा हूं, नेट के लिए आपकी अपनी किताबें अलग होंगी, बीडी सिंह तो आपको पढ़ना पड़ेगा फिर अच्छे से। बाकी अगर आप बाकी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की बात करें तो वहां पर आप फुंदन सिंह अगर पढ़ लेते तो बहुत सफिशियंट है वो, ठीक है। ये क्लियर हो गया। फिनोटाइप हमारा क्या हो गया, थ्री रेशियो वन। वहीं अगर मैं बात करूं यहीं पर जीनोटाइप की, तो जीनोटाइप हमको तीन तरीके के नजर आ रहे हैं। एक तो ऐसा नजर आ रहा है जिसमें हमारा क्या है, दोनों कैपिटल टी हैं, एक ऐसा नजर आ रहा है जिसमें दोनों स्मॉल टी हैं, और दो ऐसे नजर आ रहे हैं जहां पर एक कैपिटल टी है और एक स्मॉल टी है। तो हमने कहा जीनोटाइप हमको कैसे नजर आ रहे हैं, जीनोटिपिक रेशियो कैसा है, जीनोटिपिक रेशियो कैसा नजर आ रहा है। तो हमने कहा भाई साहब एक कैपिटल टी कैपिटल टी वाला है, दो ऐसे हैं जिसमें एक कैपिटल एक स्मॉल है, और एक ऐसा है हमारा जो क्या है जिसमें दोनों स्मॉल हैं, यानी ये हमारा क्या हो गया वन टू वन का रेशियो बनेगा जीनोटाइप का। यही बात समझा रहा था मैं आपको, ठीक है। आप बता दो अगर समस्या थी आपको तो, सरबजीत को समस्या थी तो वो बता दें, अगर कोई समस्या सिमरनदीप को तो कोई समस्या हो तो बता दो आप, ठीक है। एफ टू जनरेशन, ये हमारी एफ टू जनरेशन हो जाएगी, जो हमारी ये बनकर आई यही हमारी क्या है, एफ टू जनरेशन है, ठीक है। यहां तक क्लियर हो गया, बताओ। अच्छा अब इसके नाम पे बात कर ले हम, क्यों इसे हम लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कहते हैं, क्योंकि भाई साहब देखो जो पेरेंट हम लेकर चले थे capital T capital T small T small T, ठीक है, यही लेकर चले थे, ये फिर से क्या हुआ, सेग्रीगेट होकर फिर से बाहर आ गए, इसीलिए इसे हम law of purity of gamete भी कहते हैं। यानी जो प्योर गैमेट हम स्टार्टिंग में पेरेंट्स लेकर चले थे वो पेरेंट्स हमको एफ टू जनरेशन में फिर रिटर्न होकर मिल जाते हैं, इसीलिए हम इसे law of purity of gamete भी कहते हैं, ठीक है। और लॉ ऑफ सेग्रीगेशन भी कहते हैं कि भाई साहब वो सेग्रीगेट हो गए हमारे तीन तरीके के, क्लियर। भाई पहली एफ वन जनरेशन में हमको सब एक जैसे लंबे नजर आने लगे, फिर वो एफ टू जनरेशन में क्या हुआ, सारे सेग्रीगेट हो गए, पृथक हो गए, तो इसीलिए हम लॉ ऑफ सेग्रीगेशन इसे कह देते हैं, ठीक है। यहां तक क्लियर है कि नहीं, बता दो जरा। होमोजाइगस हेटेरोजाइगस हेमिजाइगस सब पता है आपको, चलो शब्द में बता देता हूं अगर यहां आएगा, पढ़ के भी करवा दूं, चलो मैंने जितना बताया पढ़ भी देता हूं। In heterozygous state the dominant and the recessive alleles remain together throughout the life without contaminating or mixed with the each other. During the gamete formation, these alleles separate or segregate from each other. Each gamete get only dominant recessive alleles. For the understanding the law of segregation, here four principle. Heredity character is determined by the particular factor now called gene. ठीक है, the factor occurs in a pair. Each gene has two or more alternative form known as allele. ये सब बातें मैं पहले आपको बता चुका हूं, खैर फिर से बता देता हूं। देखो कह रहा है कि जो कैरेक्टर्स को बताता है वो तब तो फैक्टर कहा जाता था, लेकिन आज के टाइम पर उसे हम जीन कहने लगे हैं, ठीक है। और जो प्रत्येक जीन है उसमें एलील्स पाए जाते हैं दो, ठीक है, या तो वो डोमिनेंट एलील हो सकते हैं या तो वो रेसेसिव एलील हो सकते हैं, या तो सिमिलर हो सकते हैं यानी होमोजाइगस हो सकते हैं, या तो हेटेरोजाइगस हो सकते हैं जो दोनों डिसिमिलर होंगे, ठीक है। जब यहां पर हम देखेंगे जब जो हम लेकर स्टार्टिंग में चले थे कैपिटल टी कैपिटल टी, वही हमको रिटर्न वापस मिल जा रहा है एफ टू जनरेशन में, तो इसीलिए इसे हम क्या बोल देते हैं, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन बोल देते हैं या law of purity of gamete बोल देते हैं। गैमीट्स की प्योरिटी हमको यहां पर नजर आने लगती है इस वजह से। होमोजाइगस हेटेरोजाइगस क्या मतलब है ये आपको बता चुका हूं मैं। हेमीजाइगस आपको एक नया शब्द है, इसको आपको बता देता हूं मैं। होमोजाइगस यानी जो दोनों एलील सिमिलर हो, दोनों एलील डिसिमिलर हो तो हेटेरोजाइगस है। An individual having only one allele, कह रहा है किसी में सिर्फ एक एलील पाया जाता हो, एक जीन में अगर एक ही एलील पाया जाता हो दो की जगह पर, तो उसे हम क्या कह देंगे, हेमीजाइगस कह देंगे। क्या कह देंगे, हेमीजाइगस कह देंगे, ठीक है। Mendel observed that only tall progenies from all tall plant, only dwarf progenies from all dwarf plant, it means the parent plant were homozygous state, allele of tall plant capital T capital, ठीक है वो तो बताइए। चलो गैमेटोजेनेसिस में मैंने आपको बता दिया सारा काम कैसे काम करता है, ठीक है। होमोजाइगस पेरेंट में मैंने कहा ये हमारा टॉल हमारा होगा, capital T small T tall ही नजर आएगा, जबकि गैमेटिस में एक कैपिटल टी है एक स्मॉल टी का है, ठीक है। सारी चीजें आपको पता है। लॉ ऑफ डोमिनेंस भी मैंने बता दिया। यूनिफॉर्म एफ वन जनरेशन तक हमारा क्या दिखेगा, टॉल दिखेगा। देखो यहाँ पर टॉल और ड्वार्फ को जब हमने क्रॉस कराया तो एफ वन जनरेशन में हमको क्या दिखे, सारे टॉल ही नजर आ गए, ठीक है। सारे सारे कैसे नजर आ रहे हैं, कैपिटल टी स्मॉल टी नजर आ रहे हैं, सारे टॉल नजर आ रहे हैं। इसके बाद जब हम अगली जनरेशन में लेकर गए, जब हमने इसकी सेल्फिंग कराई तो सेल्फिंग में हमने देखा कि एक कैपिटल टी कैपिटल टी दिखा, दो हमारे कैपिटल टी स्मॉल टी दिखे, एक हमारा स्मॉल टी दिखा, ये तीनों हमारे टॉल होंगे, एक हमारा ड्वार्फ होगा। तो फिनोटिपिक रेशियो बन गया थ्री रेशियो वन, जीनोटिपिक बन गया वन टू वन। ये मोनोहाइब्रिड क्रॉस हमारा था। जो मेंडल के पहले दो नियम है वो मोनोहाइब्रिड पर ही काम करते हैं, मोनोहाइब्रिड पर ही काम करते हैं। तीसरा और बहुत इंपॉर्टेंट नियम है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, ठीक है। रामगाथा पढ़ने से अच्छा है कि आप समझ लो चीजों को, तो आपको अपने आप ही समझ आ जाएगा, ठीक है। तो मैं बताऊं तीसरा नियम जो हमारा है उसे हम क्या कहते हैं, स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम कहते हैं। क्या कहते हैं, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट, क्या कहते हैं, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट, ठीक है बालक, लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट कहते हैं। क्या होता है लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट? पहली बात तो ये वो सब हो रहे थे मोनो हाइब्रिड क्रॉस में, ये हमारा कैसा है, डाई हाइब्रिड क्रॉस है। ये हमारा क्या दिखाएगा, डाई हाइब्रिड क्रॉस दिखाएगा, ठीक है। डाई हाइब्रिड और मोनो हाइब्रिड क्रॉस का मतलब क्या होता है, डाई हाइब्रिड में हम एक साथ दो कैरेक्टर्स लेकर चलेंगे। क्या करेंगे, एक साथ दो कैरेक्टर्स लेकर चलेंगे तो हमारा हो जाएगा डाई हाइब्रिड। जब सिर्फ एक कैरेक्टर, जैसे हम देखो लंबाई एक कैरेक्टर सिर्फ लेकर चल रहे थे तो हमारा वो मोनो हाइब्रिड क्रॉस था, लेकिन यहां पर हम हमेशा क्या करेंगे, दो कैरेक्टर्स लेकर चलेंगे तो इसे हम कह देंगे डाई हाइब्रिड क्रॉस। और इसे हमने कहा था स्वतंत्र अपव्यूहन या law of independent assortment. Question यहां से क्या बनते हैं पहले मैं उसको बता देता हूं, कैसे वो आता है आंसर ये मैं बता दूंगा बाद में। तो यहां पर पूछा जाता है आपसे कि फिनोटिपिक रेशियो क्या बनेगा लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट या डाई हाइब्रिड क्रॉस का फिनोटिपिक रेशियो क्या बनेगा। तो फिनोटिपिक रेशियो हमेशा बनेगा इसका नाइन थ्री थ्री वन, नौ तीन तीन एक बनता है। दूसरा आपसे पूछा जा सकता है जीनोटिपिक रेशियो क्या बनेगा, यहां पर जीनोटिपिक रेशियो आपसे पूछा जा सकता है, तो क्या बनेगा one two one two four two one two one, ठीक है, एक दो एक दो चार दो एक दो एक, ये जीनोटिपिक रेशियो बनेगा। कैसे बनेगा ये मैं आपको अब समझा देता हूं डिटेल में, ध्यान से थोड़ा सा आप लोग बैठ जाओ आराम से, तो आपको समझ में आ जाए चीजें, ठीक है। समझो जरा। अच्छा मैं खुद बनाऊंगा, अगर थोड़ा समय लग जाएगा, लेकिन फिर भी मैं खुद बनाकर समझाऊंगा आपको, जिससे आपको बनाना आ जाए। तो मान लो मैंने कहा दो लक्षण आपको लेने हैं, ठीक है। तो एक मैं पहले आपको यहां समझा देता हूं पहले पेज पे कि मतलब किसका क्या है। जहां मैंने कैपिटल वाई लिखा है इसका मतलब होगा येलो, और इसका मतलब ये हो गया क्या, डोमिनेंट। येलो क्या हो गया, डोमिनेंट हो गया। ये बात तो आपको कैपिटल का मतलब समझ में आ ही जाएगा, ठीक है। वहीं स्मॉल वाई हमारा क्या दर्शाएगा, ग्रीन कलर को दर्शाएगा। क्या दर्शाएगा, ग्रीन कलर को दर्शाएगा, और ये हमारा हो जाएगा रेसेसिव, रेसेसिव हो जाएगा। इसके बाद अगर मैं लिखता हूं कैपिटल आर तो ये हमारा दर्शाएगा राउंड, सीड की बात कर रहा हूं, राउंड। और अगर मैं लिख देता हूं स्मॉल are, इसका मतलब ये हो जाएगा रिंकल्ड। क्या हो जाएगा, रिंकल्ड, झुर्रीदार, ठीक है, रिंकल्ड हो जाएगा। क्लियर, ये हमारा हो गया डोमिनेंट और ये हो गया रेसेसिव, ठीक है। इतनी बात आपको समझ में आई कि नहीं आई, ठीक है। अच्छा, अब अगर हमको क्या कराना है, क्रॉस करवाना है पहली बार में, तो पहले तो हम सारे डोमिनेंट वाले लक्षण एक के पास रखेंगे, ठीक है। कैपिटल वाई कैपिटल वाई के साथ कैपिटल आर कैपिटल आर है, ये हमको देखने में कैसा नजर आएगा, एक भी कैपिटल वाई दिख गया तो इसका मतलब येलो है, एक भी कैपिटल आर दिख गया तो हम इसका मतलब क्या है, राउंड शेप का है। इसका क्रॉस हम करवा दें small Y small Y small R small R से, चूंकि एक भी कैपिटल वाई नहीं है तो हमारा येलो नहीं दिखेगा, कैसा दिखेगा, ग्रीन दिखेगा, ठीक है। एक भी कैपिटल आर नहीं, इसका मतलब ये कैसा दिखेगा, रिंकल्ड दिखेगा, झुर्रीदार दिखेगा। क्या दिखेगा, रिंकल्ड दिखेगा, ठीक है। ये हमारा, चूंकि दो कैरेक्टर क्यों ले रहे हैं, क्योंकि ये डाई हाइब्रिड क्रॉस है, तो जो लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट है यहां पर हम लोग क्या यूज करते हैं, डाई हाइब्रिड क्रॉस यूज करते हैं। ये बात आपको पता होनी चाहिए। अब पहली जनरेशन एफ वन जब आप बनाओगे तो कोई भी भाई साहब यहां से आप एक वाई जाएगा कैपिटल का, तो एक वाई यहां से आएगा स्मॉल का, ठीक है। एक आर यहां से जाएगा कैपिटल का, तो एक आर यहां से आएगा स्मॉल का, यानी पूरी जनरेशन हमारी एफ वन में ऐसी ही नजर आएगी जिसमें एक कैपिटल वाई होगा, एक स्मॉल वाई होगा, एक कैपिटल आर होगा तो एक स्मॉल आर होगा। पूरी जनरेशन जब हमको ऐसी नजर आएगी, पूरी जनरेशन एफ वन में हमको ऐसी नजर आएगी, तो देखने में हमको कैसी नजर आएगी, डोमिनेंट वाले सारे लक्षण दिखेंगे, यानी हमारा पूरा खेत नजर आएगा भाई साहब कि यहां पर देख रहे हैं हम गोल और पीले धाने नजर आ रहे हैं, क्या राउंड और येलो सीड हमारे पूरे ये नजर आएंगे पूरे खेत में, ठीक है। एफ वन जनरेशन में तो हमको ये देखने को मिल जाएगा कि सारे पौधे कैसे हैं, येलो प्लस राउंड है। लेकिन जब हम इसको एफ टू जनरेशन में ले जाएंगे, क्या कराएंगे, इसकी सेल्फिंग कराएंगे, तब क्या होगा जरा इसको हम समझते हैं। इसके लिए आपको मुझे जो पुनेट का चार्ट है उसको बनाना आपको सिखाऊंगा, समझो।
पुनेट का चार्ट आपको बनाना है, ठीक है, तो बस इतना समझ जाओ संभावनाएं क्या हो सकती हैं, यानी कैपिटल वाई के साथ कैपिटल आर हो सकता है, ठीक है, बड़ा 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 मैंने कहा, दूसरे में बस यही लाइन याद रख ली है, बड़ा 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 छोटा, फिर छोटा बड़ा, ये ध्यान रखना जो आप वाई आगे रख रहे हो तो वाई ही आगे हमेशा रखना, छोटा बड़ा और छोटा छोटा, ठीक है। इसके बाद यहां भी सेम करना है, बड़ा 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 छोटा छोटा बड़ा छोटा छोटा। ये आपके कुछ 16 तरीके के कैरेक्टर्स बनेंगे। यहां पर क्या बनेंगे, 16 तरीके के कैरेक्टर बनेंगे। सबको अब हम लोग लिख देते हैं, जरा ध्यान से देखो। तो ये हमारा यहां पर क्या लिखा जाएगा, ये इन दोनों की चीजें लिखी जाएंगी यहां पर, ठीक है। तो यहां पर दोनों बड़े बड़े और बड़े बड़े दोनों ये हो गए। यहां पर अब इसको इसको करके लिखेंगे, capital Y capital Y capital R small R हो गया। फिर यहां पर capital Y small Y capital R capital R हो गया। अब यहां पर इसको और इसको मर्ज करके लिखेंगे, तो जरा देखो क्या लिखेगा, capital Y small Y capital R small R लिखा जाएगा। फिर यहाँ पर capital Y capital Y capital R small R लिखा जाएगा, capital Y capital Y small R small R लिखा जाएगा। फिर भाई साहब capital Y small Y capital R small R लिखा जाएगा। फिर भाई साहब capital Y small Y small R small R लिखा जाएगा। इसके बाद देखोगे आप capital Y small Y capital R capital R लिखा जाएगा, capital Y small Y capital R small R लिखा जाएगा, small Y small Y capital R capital R लिखा जाएगा, small Y small Y capital R small R लिखा जाएगा, capital Y small Y capital R small R लिखा जाएगा, capital Y small Y small R small R, small Y small Y capital R small R, और यहां पर सारे के सारे हमारे हो गए स्मॉल। इतने तरीके के कैरेक्टर्स हमको नजर आएंगे, ठीक है। ये बात समझ में आ गई कि नहीं, कैसे बनाना है ये बड़ा, आपको बस इतना याद रखना, क्या याद रखना है, लाइन। देखो भाई साहब, आप वाई आगे रख लो या आर, लेकिन जो आगे रखोगे हर जगह वही आगे रखना, ठीक है। आपको बोलना क्या है फिर, आपको बोलना है बड़ा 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 छोटा, छोटा बड़ा छोटा छोटा। सेम यहां बड़ा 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 छोटा, छोटा बड़ा छोटा छोटा, ठीक है। इतने कैरेक्टर्स हमारे बन जाएंगे। अब आपको अगर इसका फिनोटिपिक रेशियो बताना है तो क्या आपको बताना है, फिनोटिपिक रेशियो। तो फिनोटिपिक रेशियो हमारा ये आप जान लो, ठीक है। फिनोटिपिक रेशियो आप एक जान लो, चार तरीके का ही बन सकता है। एक ऐसा जिसमें एक भी कैपिटल आर और एक भी कैपिटल वाई आ गया, वो हमेशा कैसा दिखेगा, राउंड येलो दिखेगा। कैसा दिखेगा, राउंड येलो दिख, सॉरी हाँ राउंड और येलो दिखेगा, ठीक है। अगर उसमें आर एक भी कैपिटल नहीं आया है। यहां भी वही आप चार फार्मूले अपना लो ना जो मैं बताया हूं आपको, कौन कौन से, वाई, अच्छा वहां मैंने वाई आगे रखा ना तो वाई ही यहां भी आगे रखता हूं। तो मैंने कहा बड़ा बड़ा, ठीक है, बड़ा छोटा, ठीक है, फिर छोटा बड़ा और छोटा छोटा, सेम मैंने अपना लिया। चार तरीके के दिखेंगे, जहां एक भी कैपिटल वाई या एक भी कैपिटल आर आ गया वो राउंड येलो दिखेगा, एक भी कैपिटल आई आ गया, वाई आ गया तो येलो तो दिखेगा ही, लेकिन आर स्मॉल है तो ये हमारा रिंकल्ड दिख जाएगा, गोल नहीं दिखेगा। कैसा दिखेगा? रिंकल्ड दिखेगा। वाई हमारा एक भी कैपिटल नहीं है, इसका मतलब ये हमको ग्रीन दिखेगा, और आर हमारा कैपिटल है तो राउंड दिखेगा, और हमारा दोनों स्मॉल है तो हमारा ग्रीन और रिंकल्ड दिखेगा। इन चार के अलावा कोई आप कलर या शेप का पौधा नहीं पाओगे। चार ऐसे ही इतने ही मिल सकते हैं आपको, चार। अच्छा, अब आपको छांटने हैं कितने में एक भी कैपिटल वाई या एक भी कैपिटल आर आ गया है। गिन लो जरा, इसको काउंट करवा देते हैं आपको। देखो यहां पर दोनों वाई कैपिटल हैं, आर भी कैपिटल है, यहां भी वाई कैपिटल आर कैपिटल, यहां भी एक वाई कैपिटल एक आर कैपिटल, यहां भी एक वाई कैपिटल आर कैपिटल, यहां why are दोनों कैपिटल हैं, यहां आर दोनों स्मॉल है तो यहां नहीं, यहां भी वाई और आर दोनों कैपिटल हैं, यहां भी दोनों कैपिटल मिल जा रहा है, यहां भी मिल जा रहा है, यहां, यहां नहीं, सॉरी, यहां पे वाई दोनों स्मॉल है ना, नहीं मिल रहा है। अच्छा, इसके बाद यहां वाई दोनों स्मॉल है, इसके बाद ये हमारा जो है ये दिखाएगा, ठीक है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, कितने दिखे हमको? आपने देखा एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ, नौ हमको ऐसे दिखे जहां पर एक ना एक वाई कैपिटल और एक ना एक क्या है, आर कैपिटल है, तो नौ हमको यहां ये दिख गए। अब हमने कहा कुछ ऐसे देखो जिसमें वाई एक कैपिटल हो लेकिन आर एक भी कैपिटल ना हो। मैंने कहा ऐसा देखना है कि वाई एक कैपिटल हो लेकिन आर एक भी कैपिटल ना हो, तो एक हमको ये दिख गया, आर एक भी कैपिटल नहीं है, ठीक है। दूसरा हमको ये दिख गया कि वाई एक कैपिटल है, आर एक भी कैपिटल नहीं है। तीसरा हमको कहां पर दिख रहा है, वाई एक कैपिटल लेकिन आर एक भी कैपिटल नहीं है। ये तीन हमको देखो, एक दो और तीन, तीन हमको ऐसे देखने को मिल गए जिसमें वाई एक कैपिटल है, आर एक भी कैपिटल नहीं है। तीसरा वाई एक स्मॉल हो, वाई एक भी कैपिटल ना हो, आर लेकिन एक ना एक कैपिटल हो। देखो यहां पर आर एक कैपिटल नजर आ रहा है आपको, यहां पर क्या, यहां पर देखो आ, वाई एक भी कैपिटल ना हो, आर कैपिटल हो, एक ये, एक ये और एक ये, तीन ये हमको देखने को मिल गए पास पास ही, जहां वाई जो हमारा एक भी कैपिटल नहीं है, आर लेकिन एक ना एक कैपिटल है, तो हमारे तीन ये मिल गए आपको, तीन ये भी मिल गए, और एक हमारा लास्ट वाला जो बचा इकलौता, दोनों दोनों स्मॉल, वाई भी दोनों स्मॉल, are भी दोनों स्मॉल, तो हमारा एक ये दिख गया। तो मैंने कहा था फिनोटिपिक रेशियो क्या बनेगा, nine ratio three ratio three ratio one का बनेगा। नौ हमारे ऐसे दिखेंगे जो राउंड येलो हैं, तीन येलो रिंकल्ड, तीन ग्रीन राउंड और एक हमारा ग्रीन रिंकल्ड दिखेगा। ये बात आपको समझ में आ ही गई होगी, I hope. बनाना भी आप, आपसे कोई पूछेगा तो आप बना भी लोगे। तो फिनोटिपिक रेशियो हमारा क्या हो गया, नाइन थ्री थ्री वन हो गया। अब आपसे पूछेगा सेम इसी में जीनोटिपिक रेशियो क्या होगा, जरा समझो बालक।
सेम इसी में अगर आपसे पूछ ले कोई जीनोटिपिक रेशियो क्या होगा, तो देखो बच्चा मैं आपको समझाता हूं, मैं जरा साफ कर दूं इनको जिससे आपको ये समझ में अच्छे से आ जाए। देखो थोड़ा बहुत बीच बीच में मिट गया है, फिल कर देता हूं फिर से। देखो यहाँ पर जो है वाई वाई और आर एक कैपिटल था एक स्मॉल था, क्लियर, और तो कहीं मिटा नहीं है कुछ, ठीक है। अब समझो बच्चा जरा आप लोग, इसमें आपको अगर जीनोटिपिक रेशियो सर्च करना है तो आप कैसे करोगे, जीनोटाइप कितने टाइप का बन सकता है, जीनोटाइप, तो जीनोटाइप भाई साहब हर तरीके का बन सकता है, यानी कहने का मतलब है तीन तीन लक्षण ले लेते हैं, बड़ा बड़ा कैपिटल वाई कैपिटल वाई, बड़ा छोटा यानी कैपिटल वाई स्मॉल वाई, और छोटा छोटा वाई। तीन ही प्रकार की हो सकती है, या तो दोनों बड़े हों, या तो एक बड़ा एक छोटा हो, या तो तीन दोनों छोटे हों। अब इन तीनों के साथ में तीनों तरीके के आर भी हो सकते हैं, यानी इन तीनों के साथ में तीनों तरीके के आर भी हो सकते हैं। आर हमारा हो सकता है कि भाई साहब दोनों कैपिटल हो, ऐसा हो सकता है कि आर एक स्मॉल एक कैपिटल हो, ऐसा हो सकता है कि दोनों आर स्मॉल हो। अब इसके साथ भी यही तीन कैरेक्टर बनेंगे, बड़ा बड़ा, बड़ा छोटा और छोटा छोटा। यहां भी तीनों ऐसे बनेंगे, बड़ा बड़ा, बड़ा छोटा और दोनों छोटा छोटा, ठीक है। इतने तरीके के हमको यहां पर जीनोटाइप नजर आएंगे। अब आप देखो ऐसे जिसमें दोनों वाई कैपिटल हो दोनों आर कैपिटल हो, कितने नजर आ रहे हैं आपको? तो भाई साहब इसके अलावा आपको इस पहले वाले के अलावा कोई नजर आ रहा नहीं नजर आएगा, इसका मतलब ये एक हो गया। अब कह रहा वाई दोनों कैपिटल है लेकिन आर एक कैपिटल एक स्मॉल है, वाई दोनों कैपिटल आर एक कैपिटल एक स्मॉल ये मिल गया, वाई दोनों कैपिटल और आर एक कैपिटल एक स्मॉल, और कहीं नजर आ रहा है आपको वाई दोनों कैपिटल आर एक कैपिटल एक स्मॉल, कहीं नजर आ रहा है आपको वाई दोनों कैपिटल आर एक कैपिटल एक स्मॉल, कहां पर है देखो जरा, कहीं तो होगा, ये ये वाई दोनों कैपिटल है यहाँ पे, ये ये देखो ये क्या है, वाई दोनों कैपिटल है, आर एक कैपिटल एक स्मॉल है, ठीक है, ये दिखा आपको, ठीक है, वाई दोनों कैपिटल आर एक कैपिटल एक स्मॉल, तो ये हमारा क्या बन गया, दो बन गए। फिर दोनों वाई कैपिटल है आर दोनों स्मॉल है, दोनों वाई कैपिटल है आर दोनों स्मॉल है, यहीं बगल में दिख गया, तो भाई साहब शुरुआत के चार हमको यहां मिल गए वन टू वन करते हुए।
अब वाई एक कैपिटल एक स्मॉल है, ठीक है, तो ऐसे अब आपको ऐसे बता देते हैं कितने मिलेंगे। ये मिलेंगे दो हमारे जिसमें वाई एक कैपिटल एक स्मॉल और दोनों कैपिटल हो, ये मिलेंगे चार। कैसे चार मिल रहे हैं देखो जरा, ये लाइन से आप देखो ऐसे चले आओ बस, ये चार हमारे ऐसे हैं जिसमें ए, एक वाई कैपिटल एक वाई स्मॉल, एक आर कैपिटल एक आर स्मॉल, चार हमको सीधे सीधे मिल गई है, ठीक है। और दो हमारे ऐसे मिलेंगे जहां पर आर दोनों स्मॉल होंगे, वाई एक कैपिटल एक स्मॉल होगा। सेम यहां पर वन टू वन भी दिखेगा। इस हिसाब से जीनोटिपिक रेशियो जो हमारा बनेगा, जीनोटिपिक रेशियो हमारा आप ट्राई कर लेना अपने आप, यही बनेगा वन टू वन, फिर टू फोर टू, फिर वन टू वन, ठीक है। आप कंफ्यूज मत होना, एकदम ऐसे ही बनेगा जब आप अपनी कॉपी पर बनाओगे। क्लियर? आप ना आए तो समझ में स्क्रीनशॉट इसका लेके अपने आप से मिला लेना। अब यही समझाते रहने का कोई मतलब भी नहीं, क्योंकि ये आप क्लियर है कि इतना ही बनना है, ठीक है। तो डाई हाइब्रिड क्रॉस का ये हो गया रेशियो। इसके बाद इन्होंने नाइन थ्री थ्री वन बना दिया जो हमने आपको समझाया था। इसके बाद जो है deviation of Mendel's law. Mendel founded the each seven character considered और controlling by a single gene, single gene, but they there may be more than equal two genes responsible for particular character. According to Mendel's one allele dom, क्या कह रहा है, क्या डेविएशंस थे, क्या जो है मेंडल के नियमों में क्या असमानताएं थी, क्या समस्याएं थी, ये बात है। अगर मेंडल के नियमों के अपवाद ऐसे कह लो तो कह रहा है मेंडल ने जो भी सात कैरेक्टर लिए वो एक जीन द्वारा गवर्न होते थे, लेकिन ऐसा भी तो होता है कि कई सारे जीन मिलकर या दो या दो से अधिक जीन मिलकर क्या करते हैं, एक कैरेक्टर को जो है वो बना रहे होते हैं। तो ऐसे जब कंडीशन हो जाएगी तब तो मेंडल के नियम फेल हो जाएंगे, जिसे हम लोग हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग कहते हैं जब बहुत सारे जीन मिलकर एक कैरेक्टर को गवर्न करें तो उसे हम कहते हैं क्या आप पॉलीजीन। तो पॉलीजेनिक इंटरेक्शन जहां पर आ जाएगा वहां पर ये फेल होता नजर आएगा। दूसरा दूसरा कह रहा है मेंडल ने जब कहा कि भाई साहब one allele dominant over the other, ऐसा होगा हमेशा, लेकिन जब हमने क्या किया, कॉरेंस नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने मिराबलिस जलापा, जिसे आप फोरो क्लास या इवनिंग प्राइमरोज कहते हो, इवनिंग प्राइमरोज यानी मिराबलिस जलापा का क्रॉस करवाया। इन्होंने क्या किया ये बताऊंगा मैं आपको, मैं अभी जब मैं इसके बाद वाला चैप्टर हमारा एलीलिक इंटरेक्शन वाला आएगा वहां पर जीन इंटरेक्शन वाला, ठीक है, वहां बताऊंगा क्या हुआ समस्या। इन्होंने क्या किया, लाल फूल पहली जनरेशन में इन्होंने क्या किया, red flower capital R capital R का स्मॉल आर स्मॉल आर से क्रॉस कराया। प्लांट कैसा बनना चाहिए था, कैपिटल आर स्मॉल आर हमको कैसा दिखना चाहिए था, रेड दिखना चाहिए था, लेकिन रेड ना दिखकर वो कैसा दिखने लगा, वो हमको दिखने लगा पिंक, पिंक दिखने लगा। इसे हमने क्या कहा, इसे हमने कहा इनकम्प्लीट डोमिनेंस, इसे हमने इनकम्प्लीट डोमिनेंस कहा। ये मेंडल के नियम का अपवाद होगा, आगे मैं बताऊंगा इसको, ठीक है। थ्री रेशियो वन की जगह पर यहां पर वन टू वन ही फिनोटिपिक भी बनेगा, एक रेड बना, दो पिंक बने और एक व्हाइट बना हमारा, तो वन टू वन हमारा जीनोटिपिक भी है, वन टू वन हमारा फिनोटिपिक भी बन जाएगा। तो यहां पर मेंडल का नियम फेल होता हुआ नजर आया। According to Mendel there were only two alternate factor, each character means two alleles were present in each. लेकिन आप आज के टाइम पर आप जानते हो कि भाई साहब हम लोग मल्टीपल एलीलिज्म पढ़ लिए हैं, जहां पर आप देखते हो जो हमारा जैसे रेड आई के लिए जो हमारा कलर है वहां पर तीन एलील रिस्पॉन्सिबल होते हैं, W plus G, W plus C और W plus जी, तीन एलील पाए जाते हैं, तब हमारे ड्रोसोफिला में क्या होते हैं, आंखें लाल होती हैं, ठीक है। ड्रोसोफिला की आंखें लाल होती हैं, उसमें मल्टीपल कलरेशन है, मल्टीपल एलील काम करते हैं, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट ऑफ मल्टीपल एलील भी आ गया जो कि मेंडल के नियम में नहीं था। तो ये सब बाद में डिस्कवरी हुई है। खैर, तो मेंडल के नियम अपने टाइम पर जो है बहुत सक्सेस थे, उसके बाद और, और डिस्कवरीज हो रही है, जैसे म्यूटेशन की बात मेंडल ने कहीं पर नहीं की थी, ठीक है। मेंडल ने इनकम्प्लीट डोमिनेंस की बात नहीं की, मेंडल ने जो है किसी भी एलीलिक इंटरेक्शन या नॉन एलीलिक इंटरेक्शन के विषय में बताया नहीं। उन्हीं को हम मेंडल के नियम के अपवादों के रूप में आज के टाइम पर पढ़ते हैं, जो कि पढ़ेंगे आगे। मोनोजेनिक या मोनोहाइब्रिड क्रॉस, तो मोनोजेनिक या मोनोहाइब्रिड क्रॉस में मैंने कहा था एफ टू जनरेशन में हमारा जीनोटाइप वन टू वन बनेगा, phenotype one two three ratio one बनेगा। मोनोहाइब्रिड में क्या होता है, जब आप सिंगल कैरेक्टर लेकर चलो, एक कैरेक्टर लेकर चले हो तो हमारा मोनोजेनिक हो गया। डाई हाइब्रिड में दो पेयर आप लेकर चले हो कैरेक्टर्स के, तो यहां पर नाइन थ्री थ्री वन बनेगा, one two one two four two one two one बनेगा, ठीक है ना। और ट्राई हाइब्रिड में हमारा क्या बनेगा, सत्ताईस नौ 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 तीन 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 एक बनेगा, और यहां पर जो है चौसठ कॉम्बिनेशंस बनेंगे। तो जब हम एक कैरेक्टर ले रहे हैं तो चार कॉम्बिनेशन बन रहे हैं, देखो क्या बन रहा है, दो एक तीन एक चार, कितने बन रहे हैं, चार कॉम्बिनेशन। यहां पर नौ तीन बारह तीन पंद्रह एक सोलह, जब डाई हाइब्रिड तो सोलह, और जब आप ट्राई हाइब्रिड ले रहे हो तो कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे, ऐसे चौसठ कॉम्बिनेशन बनेंगे जब आप तीन कैरेक्टर्स एक साथ लेकर बात करोगे ट्राई हाइब्रिड क्रॉस में, ठीक है। तो एक कैरेक्टर पे चार है, दो पे सोलह है, तीन पे चौसठ है, आप ऐसे चार चक्कू सोलह चक्कू चौसठ चक्कू ऐसे करके आप बना सकते हो, ठीक है। आप स्क्वायर करते चले जाना, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। चलो अब अगर हम बात करें बैक क्रॉस या टेस्ट क्रॉस की, ये भी एक जानने वाली चीज है, जरा समझो बैक क्रॉस क्या है, पूछा जाता है आपसे। तो बेसिकली आपसे पूछा जाए बैक क्रॉस क्या है, तो बताओ जरा बैक क्रॉस क्या है। मैंने कहा कैपिटल टी कैपिटल टी हमारा है, स्मॉल टी स्मॉल टी हमारा है, एफ वन में क्रॉस कराया, कैपिटल टी स्मॉल सी बना जो कि हमारा टॉल दिखा। अब अगर हम क्या करें, ये जो एफ वन जनरेशन हमारी बनकर आई है, क्या आई है, एफ वन जनरेशन हमारी बनकर आई है, इसका क्रॉस करवा दें आइदर किसी भी पेरेंट से, ठीक है। यानी कैपिटल टी स्मॉल टी का क्रॉस हम किससे करा दें, या तो ये डोमिनेंट पेरेंट से करा दें या तो ये रिसेसिव पेरेंट से करा दें, तो ये हमारा कहलाएगा बैक क्रॉस। यानी अगर मैं एक शब्द में आपसे कहूं तो बैक क्रॉस बराबर सिंपल सा फार्मूला आपने याद कर लिया कि बैक क्रॉस और कुछ नहीं है भाई साहब, क्या है, एफ वन इंटू पेरेंट का क्रॉस है। पहली फर्स्ट फेलियल जनरेशन का पेरेंट से क्रॉस क्या कहलाता है, बैक क्रॉस कहलाता है। इतना आपको पता होना चाहिए। अब बैक क्रॉस हमारा बेसिकली हो सकता है दो प्रकार का। आप कहोगे दो प्रकार क्या है, एफ वन इंटू आप डोमिनेंट पेरेंट कर सकते हो, डोमिनेंट पेरेंट कर सकते हो, या तो आप क्या करो कैपिटल टी कैपिटल टी से करा दो, या तो आप कह सकते हो एफ वन इंटू हम क्या करेंगे, रेसेसिव पेरेंट से कराएंगे, रेसेसिव पेरेंट से कराएंगे।
जब आप F one into recessive parent कराते हो तो इसे हम कहते हैं क्या, टेस्ट क्रॉस। क्या कहते हैं, टेस्ट क्रॉस कहते हैं। जब आपने F one into recessive parent कराया तो इसे हमने टेस्ट क्रॉस कह दिया। F one into dominant parent जब आपने कराया तो इसे हमने आउट क्रॉस कह दिया। क्या कह दिया, आउट क्रॉस कह दिया, या कहीं कहीं पर इसे हम टॉप क्रॉस भी कह देते हैं। कहीं कहीं पर शब्द वैसे टॉप क्रॉस अलग चीज होती है, लेकिन कहीं कहीं पर इसको टॉप क्रॉस में काउंट कर लिया जाता है। वैसे आउट क्रॉस ज्यादा सही शब्द होगा यहां पर, ठीक है, आउट क्रॉस। और रेसेसिव से जब एफ वन की क्रॉस कराएंगे तो टेस्ट क्रॉस। तो मैंने कहा बैक क्रॉस दो प्रकार का हो सकता है, आउट क्रॉस या टेस्ट क्रॉस, ठीक है। जब आपने क्रॉस इधर करा दिया रेसेसिव से स्मॉल टी स्मॉल टी से, तो हमारा भाई साहब ये क्या बन जाएगा, ये हमारा बन जाएगा टेस्ट क्रॉस। ये हमारा क्या हो जाएगा, टेस्ट क्रॉस हो जाएगा। और इधर जब आपने करा दिया कैपिटल टी कैपिटल सी तो, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, आउट क्रॉस हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आउट क्रॉस हो जाएगा। यहां तक तो कोई समस्या हो तो बता दो आप लोग। देखो इन्होंने कहा प्लांट है, ड्वार्फ रिसेसिव हमारा है, एफ वन में हमारा बना है। देखो इन्होंने कहा एफ वन में हमारा कैपिटल टी स्मॉल टी बन के तैयार हो गया, सारे कैपिटल टी स्मॉल टी बन के गए, सारे हाइब्रिड थे। अब इनका हमने क्या किया, कैपिटल टी स्मॉल टी का हम रिसेसिव से, ये हमारा रिसेसिव था ना, रिसेसिव से क्रॉस करा दिया, तो इसे हम क्या कह देंगे, टेस्ट क्रॉस कह देंगे। इसे क्या कह देंगे, टेस्ट क्रॉस कह देंगे। क्या कह देंगे, टेस्ट क्रॉस कह देंगे। अच्छा, जब ऐसा क्रॉस आप कराओगे तो होगा क्या, जरा ये भी देख लो। जब आपने ऐसा क्रॉस कराया तो क्या होगा, जब कैपिटल टी कैपिटल टी का क्रॉस आपने कैपिटल टी स्मॉल टी से करा दिया, ये हमारा क्या है, एफ वन है और ये हमारा पेरेंट है, मान लो एक कोई भी पेरेंट है, आप किसी से भी कराओगे लक्षण आपको वही मिलेंगे। तो आपको क्या मिलेगा, एक तो मिलेगा कैपिटल टी कैपिटल टी, देखो पहले का पहले से, फिर पहला दूसरा यानी कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर दूसरा पहला यानी कैपिटल टी कैपिटल टी, फिर दूसरा दूसरा यानी कैपिटल टी स्मॉल टी। आपने देखा यहां पर दो आपको कैपिटल टी नजर आ रहे हैं, दो आपको कैपिटल टी स्मॉल टी नजर आ रहे हैं। तो इसका मतलब यहां पर जो रेशियो आपको बन रहा है ये कैसा बन रहा है, ये बन रहा है टू रेशियो टू, या इसे हम कह सकते हैं वन रेशियो वन। ज्यादा सटीक शब्द क्या होगा, दो बटे दो करोगे तो उसको तो एक बटे एक कह ही सकते हो। तो भाई साहब यहां पर जो रेशियो बनता है वो क्या बनता है, वन रेशियो वन का बनता है। ये बात आपको पता होनी चाहिए। यानी एक पौधा हमारा सिंपल टॉल दिखेगा तो एक हमारा क्या दिखेगा, हाइब्रिड वाला दिखेगा, ये भी टॉल ही। वहीं अगर मैं बात करूं रेसेसिव से आप टेस्ट क्रॉस करवाते तब भी वन रेशियो वन का ही रेशियो बनता, लेकिन एक हमारा हाइब्रिड वाला टॉल बनता और एक हमारा क्या बनता, रेसेसिव वाला ड्वार्फ बनता, सिंपल रेसेसिव बन जाता टेस्ट में। ठीक है, रेशियो बैक क्रॉस का वन रेशियो वन ही रहता है। अगर आपसे पूछे क्वेश्चन क्या बन जाता है, मोनो हाइब्रिड का मैंने अभी बताया है ना, एक क्रॉस लेकर, तो मोनो हाइब्रिड में बैक क्रॉस का, बैक क्रॉस का रेशियो क्या बनेगा, वन रेशियो वन बनेगा। वहीं अगर मैं बात कर दूं डाई हाइब्रिड में, डाई हाइब्रिड में बैक क्रॉस का रेशियो, तो भाई साहब क्या हो जाएगा, चार चले जाओ, one ratio one ratio one ratio one, ये बन जाएगा डाई हाइब्रिड में। क्लियर, इतना समझ में आपको आ जाना चाहिए। मोनो हाइब्रिड में वन रेशियो वन बन रहा है तो डाई हाइब्रिड में क्या बनेगा, one ratio one ratio one ratio one. ठीक है, इतना आपको समझ में आ जाना चाहिए। ठीक है, चलो अब मैं बात करूंगा डोमिनेंस एंड जीन इंटरेक्शन की, जेनेटिक इंटरेक्शन, ठीक है। डोमिनेंस क्या है? Dominance is phenomena of expression of only one character और allele in the heterogeneous state. It is four type. Codominance हो सकता है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस हो सकता है, कंप्लीट डोमिनेंस हो सकता है, ओवर डोमिनेंस हो सकता है, ठीक है। चलो समझते चलते हैं इन सबको। को डोमिनेंस या नो डोमिनेंस, बच्चा ये समझो, थोड़ा सा मैं इसको अलग तरीके से, जैसे इन्होंने समझाया वैसे नहीं, थोड़ा अपने तरीके से देखो। बेसिकली एक चैप्टर है जीन इंटरेक्शन या जेनेटिक इंटरेक्शन, जिसे जो इन्होंने लिखा है जेनेटिक इंटरेक्शन या जीन इंटरेक्शन। आपसे पूछे अगर जीन इंटरेक्शन, तो ये बेसिकली हो सकता है दो प्रकार का। कौन कौन से दो प्रकार हो सकते हैं? एक हो सकता है ये एलीलिक इंटरेक्शन, एलीलिक इंटरेक्शन, और एक हो सकता है नॉन एलीलिक इंटरेक्शन। मैं आपको उतना पढ़ाऊंगा जिससे आपके क्वेश्चन बने सारे के सारे किसी भी एग्जाम में, उतना नहीं जितना इन्होंने लिख के रखा है, ठीक है। एलीलिक इंटरेक्शन में हमारा बेसिकली, इसमें हमारे एलीलिक इंटरेक्शन का मतलब क्या होता है? यानी सेम एलील पर जो है आपस में जीन है पास पास, उनमें इंटरेक्शन हो रहा है, यानी ये सेम लोकस पर जीन होने चाहिए। क्या होने चाहिए? सेम लोकस पर जीन होने चाहिए। और ये हमारा कहां पर देखने को मिल रहा है? मोनो हाइब्रिड में दिखेगा। कहां दिखेगा? मोनो हाइब्रिड क्रॉस में दिखेगा। नॉन एलीलिक इंटरेक्शन हमारा क्या होगा? डिफरेंट एलील होना चाहिए। क्या होना चाहिए? डिफरेंट एलील के जो डिफरेंट लोकस पर होना चाहिए, डिफरेंट लोकस पर एलील होना चाहिए, डिफरेंट एलील नहीं होना चाहिए, डिफरेंट लोकस पर एलील होना चाहिए, अलग ही लोकस पर एलील हो, डिफरेंट लोकस पर एलील हो। लोकस जहां पर जीन पाए जाते हैं क्रोमोसोम पर उसे कहते हैं, ठीक है। और ये हमारा क्या होगा? डाई हाइब्रिड में दिखेगा। किसमें? डाई हाइब्रिड क्रॉसेस में दिखेगा। अब दोनों के जो है क्या है, एग्जाम्पल्स हैं। अगर मैं इसको याद करवाऊं तो इसके लिए आपको एक फार्मूला याद करना है, बस सिंपल सा। एलीलिक इंटरेक्शन के लिए एक फार्मूला क्या याद करना है? इनको मंकी ले दो। क्या याद करना है? इनको मंकी ले दो। क्या याद करना है? इनको मंकी ले दो। अब इनको मंकी ले दो को हम एक्सप्लेन करेंगे अगले चरण में। क्या है? इनको मंकी ले दो। फुल फॉर्म क्या है? पहला इसमें है इनकम्प्लीट डोमिनेंस। क्या है? इनकम्प्लीट, इन फॉर हो गया incomplete dominance. Second is codominance, थर्ड इज मंकी, मतलब हो जाएगा मल्टीपल एलील। क्या हो जाएगा? Multiple allele. फोर्थ हमारा हो जाएगा लीथल, लीथल जीन। और फिफ्थ हमारा हो जाएगा डोमिनेंस रेसेसिव। क्या हो जाएगा? Dominance recessive. इनको भी थोड़ा थोड़ा समझाऊंगा, इनके जो रेशियो बनेंगे वो समझाऊंगा, ठीक है। Dominance recessive. अच्छा, इन्होंने यहां पर डोमिनेंस को अलग से ले लिया, co dominance, incomplete dominance, complete dominance, ये तीन तो मैंने वैसे भी लिए हैं। ओवर डोमिनेंस इन्होंने एक यहां पर दिया है, उसको मैं अलग से आपको पढ़ के बता देता हूं जो इन्होंने दिया है। बाकी तीन तो हम अपने साथ वाले में पढ़ ही लेंगे, ठीक है। ओवर डोमिनेंस इनका देख लेते हैं, कोई भाई नई चीज लेकर आए हैं, ठीक है। देख लेता हूं बच्चा ओवर डोमिनेंस क्या है। कह रहे ओवर डोमिनेंस क्या है, here the intensity of character is greater than heterozygous than that considered homozygote. कह रहा होमोजाइगस से ज्यादा हेटेरोजाइगस की क्या है, इंटेंसिटी है। In maize heterozygote is more pigmented than the homozygote. कह रहा भाई साहब जिसमें होमोजाइगस कंडीशन यानी दोनों एलील सेम पाए जा रहे होंगे और किसी में मेज में अगर दोनों एलील अलग अलग पाए जा रहे हैं तो वो ज्यादा लाल नजर आ रहा है, यानी जो आर कैपिटल है वो ज्यादा पावरफुल है। कह रहे हैं देखो अगर आपको दिख रहा है कि कैपिटल आर कैपिटल आर है और एक दिख रहा है कैपिटल आर स्मॉल आर है, कह रहे ये वाला ज्यादा लाल दिखेगा इसकी अपेक्षा, यानी कैपिटल आर स्मॉल आर के साथ अपनी प्रभावितता को और अधिक जब बढ़ा दे तो उसे बोलते हैं ओवर डोमिनेंस, ठीक है। बात समझ में आई? कह रहा कैपिटल आर कैपिटल आर खुद जब देखो कुछ लोग होते हैं जो क्या करते हैं भाई साहब, वैसे बहुत सिंपल बन के रहे हैं, लेकिन जब अपने राइवल के सामने आते हैं, अपने विरोधी के सामने आते हैं तो अपना पावर बहुत बढ़ाकर दिखाने का प्रयास करते हैं, वो है ओवर डोमिनेंस, ठीक है। कैपिटल आर कैपिटल आर के साथ है, यानी भाई दोस्तों के साथ में तो बड़ा सिंपल रह रहा है, हल्का लाल दिख रहा है मक्के में, ठीक है। लेकिन जहां वो कैपिटल आर स्मॉल आर के सामने आया, यानी किसी दब्बू को पाया, वहां पर उसने क्या किया, अपना पावर बहुत ज्यादा डोमिनेंस करके दिखा दिया, यानी जितना वो अपने भाई लोग के साथ लाल नहीं दिख रहा था, कैपिटल आर स्मॉल आर के साथ में बहुत ज्यादा लाल हो गया, यानी हेटेरोजाइगस कंडीशन में ज्यादा पावरफुल दिखे, इसे हम ओवर डोमिनेंस कहते हैं। ये हमारी एक चीज थी डोमिनेंस की। बाकी सारी चीजें तो मैं आपको वैसे भी अब समझाने वाला हूं, क्योंकि मैंने जो आपको बताया है इसमें बाकी तीनों डोमिनेंस हमारी इसमें हो जाएंगे, इनकम्प्लीट डोमिनेंस, को डोमिनेंस और यहां पर हो जाएगी डोमिनेंस, ठीक है। रेसेसिव डोमिनेंस और रिसेसिव में हमारा डोमिनेंस हो जाएगा, ठीक है। यानी तीनों प्रकार के डोमिनेंस आपको, कंप्लीट डोमिनेंस है, डोमिनेंस रिसेसिव एक ही बात है वो, ठीक है। और दो एक्स्ट्रा आपको मिल जाएंगे, मल्टीपल एलील और लीथल जीन, जो आपके ज्यादा काम के नहीं, लेकिन क्वेश्चन आपके फिर भी बन जाते हैं कभी कभी। अब ज्यादा काम के नहीं फिर भी क्वेश्चन कैसे बन जाते हैं आपको समझाता हूं मैं। तो बच्चा पहला मैंने जो आपको बताया इसमें, वो मैंने क्या कहा, कंप्लीट, सॉरी पहला मैंने क्या कहा, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। एक एक करके मैं यहीं पर समझाता चलता हूं आपको। पहला क्या है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस शब्द से कुछ समझ में आ रहा है? कह रहा प्रभावितता तो हो रही लेकिन पूरी की पूरी प्रभावितता नजर नहीं आ रही हमको। कह रहा प्रभावितता है, डोमिनेंस है, लेकिन पूरी प्रभावितता नहीं है। आप कहोगे अच्छा ये क्वेश्चन आया आप लोग के देखे नहीं यार हमने। एफ जीरो पहले बिकॉज मिनी ट्यूबर तैयार करते हैं प्लांट की, F one F two stage किस में आएगा? आपका क्वेश्चन समझ में नहीं आया मुझे। आ, सर आप बहुत अच्छे से GENETICS एक्सप्लेन करते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। सब्जेक्ट वाइज सब ऑब्जेक्टिव और वन लाइनर भी करा दीजिए। इसके बाद जब टॉपिक ये खत्म हो जाएगा उसके बाद देखते हैं हम। होमो हेट्रो में किस लॉ में हो स्टेज आएगी, उसकी रेशियो भी नहीं समझ आ रहा है मिनी ट्यूबर का, मुझे नहीं समझ में आ रहा। सिमरनदीप आप क्या क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं, किस टॉपिक का क्वेश्चन पूछना चाह रहे हैं, मुझे यही नहीं समझ आ रहा है। चलो इनकम्प्लीट डोमिनेंस हम लोग समझते हैं पहले। देखो बच्चा एक्चुअल में इनकम्प्लीट डोमिनेंस क्या था बताता हूं मैं आपको। इनकम्प्लीट डोमिनेंस क्या है, जिसे आप पार्शियल डोमिनेंस भी कहते हो। क्या कहते हो? इनकम्प्लीट, या इसे हम पार्शियल डोमिनेंस भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पार्शियल डोमिनेंस भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? एक्चुअल में एक लाल रंग का फूल होता है, ठीक है। हमने क्या किया, स्नैपड्रैगन का एक लाल रंग का फ्लावर होता है, स्नैपड्रैगन कह लो, इवनिंग प्राइमरोज कह लो, यहां पर ज्यादा सही रहेगा। मिराबलिस जलापा हम यहां पर यूज कर सकते हैं, उसका उसमें भी सेम कंडीशन है। मिराबलिस जलापा फोर ओ क्लाक बोलते हैं इसे, चार बजे इसका फूल खिलता है इसलिए हम फोर ओ क्लाक प्लांट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फोर ओ क्लाक प्लांट। लाल रंग का फूल होता है। एक्चुअल में इसके लाल और सफेद दो रंग के फूल पाए जाते हैं, ठीक है। जो कैपिटल आर कैपिटल आर है ये हमारा रेड को प्रदर्शित करता है। क्या प्रदर्शित करता है? रेड को प्रदर्शित करता है। स्मॉल आर स्मॉल आर हमारे व्हाइट कलर के फ्लावर को प्रदर्शित करते हैं। अब मेंडल के हिसाब से जब एफ वन जनरेशन बननी चाहिए थी कैपिटल आर स्मॉल आर, तो ये कैसा दिखना चाहिए था? रेड दिखना चाहिए था, लेकिन ये प्रॉपर डोमिनेंस नहीं नजर आएगा। यहां पर इन्होंने क्या किया, कैपिटल रेड रेड प्रॉपर नहीं दिखा, ये कैसा नजर आने लगा? पिंक नजर आ गया। कैसा नजर आ गया? पिंक नजर आ गया। इसका मतलब है भाई साहब ध्यान देना, पिंक नजर आ गया। कहने का मतलब आपने क्या देखा, यहां पर डोमिनेंस पूरी नहीं दिख रही। कैसी दिख रही है? इनकम्प्लीट दिख रही है। क्या दिख रही है? इनकम्प्लीट दिख रही है डोमिनेंस। डोमिनेंस तो है, लाल रंग दिख तो रहा है, लेकिन भाई साहब क्या हुआ, हल्का सा हल्का लाल हो गया है, पूरा लाल नहीं हो पाया है, ठीक है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस आपका देख रहे हो, हाइपर डोमिनेंस से हमारा जो है कमजोर पड़ जा रहा है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद इसकी हमने कराई सेल्फिंग। जब जब F2 जनरेशन तक ले जाकर इसको हमने देखा, यानी कैपिटल आर स्मॉल आर का क्रॉस हमने जब कैपिटल आर स्मॉल आर से कराया, तो भाई साहब एफ वन जन एफ टू जनरेशन में हमको क्या मिलेगा, कैपिटल आर कैपिटल आर मिलेगा एक तो। दूसरा हमारा दो हमारे ऐसे मिलेंगे जो कैपिटल आर और स्मॉल आर होंगे, ठीक है, यही मिलता था। और दो हमारे ऐसे मिलेंगे जो हमारे स्मॉल आर स्मॉल आर होंगे, एक हमारा ऐसा मिलेगा, ठीक है। अब ये तो भाई साहब हमको रेड दिख रहा था, ठीक है, और ये हमको दिख रहा था व्हाइट।
अब मेंडल के नियम के हिसाब से ये दोनों दिखने चाहिए थे रेड, लेकिन ये दोनों हमको दिखे क्या, पिंक। तो जब इनकम्प्लीट डोमिनेंस की बात आई बच्चा, तो आपने क्या देखा यहां पर, यहां पर जब इनकम्प्लीट डोमिनेंस की बात आई है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस की बात आई है, तो यहां पर जीनोटिपिक प्लस फिनोटिपिक, चाहे जीनोटिपिक पूछे चाहे फिनोटिपिक पूछे, दोनों का जो रेशियो है वो वन टू वन ही नजर आ रहा है। वैसे तीन रेशियो वन आ जाता था फिनोटिपिक, क्यों? क्योंकि भाई साहब ये तीनों लाल हो जाते थे, तीनों लाल हो जाते थे, एक व्हाइट हो जाता था, थ्री रेशियो वन बन जाता था। लेकिन यहां तो रेशियो क्या बन गया, वन टू वन ही बन गया, चाहे फिनोटाइप की बात कर लो चाहे जीनोटाइप की बात कर लो। क्लियर, यहां तक समझ में आया कि नहीं बताओ जरा। चाहे जीनोटाइप की बात कर लें चाहे हम फिनोटाइप की बात कर लें, क्या नजर आएगा आपको, वन टू वन का ही रेशियो नजर आ जाएगा। इसको हमने क्या मान लिया, इसको हमने मान लिया इनकम्प्लीट डोमिनेंस। क्या कह दिया इसको हमने, इनकम्प्लीट डोमिनेंस कह दिया। अच्छा, अगला बात करूंगा मैं। दूसरा मैंने कहा था इन को, को मतलब हो गया को डोमिनेंस। अब को डोमिनेंस क्या है भाई साहब, ये कलाकारी समझिए आप जरा। को डोमिनेंस, इनकम्प्लीट डोमिनेंस में वन टू वन रेशियो बनेगा, जीनोटिपिक फिनोटिपिक बोथ। दूसरा मैंने कहा ये भाई साहब एक और है को डोमिनेंस। अब जहां पर को या कोऑपरेशन की बात आ जाती है वहां मतलब है दोनों का बराबर प्रभाव दिखना, ठीक है। तो मैंने कहा भाई साहब ऐसा हमने जब क्रॉस करवा दिया, एक हमने लिया कैपिटल आर यानी रेड कलर का बुल और एक कैपिटल डब्ल्यू यानी व्हाइट कलर की क्या काऊ। कैपिटल डब्ल्यू हमारा जो नजर आ रहा है ये भी कैपिटल है यानी ये भी डोमिनेंस है। कैपिटल आर हमने लिखा है यानी ये भी डोमिनेंस है, नहीं दोनों डोमिनेंस है। जब हमने क्रॉस करवा दिया कैपिटल आर कैपिटल आर का कैपिटल डब्ल्यू कैपिटल डब्ल्यू से, तो भाई साहब कैपिटल आर और कैपिटल डब्ल्यू यहां पर बना और हमारा ये हमारा रेड कलर था, ये हमारा व्हाइट कलर था। जो बछड़ा पैदा हुआ कैसा पैदा हुआ, ये हमारा रॉन पैदा हुआ। रॉन बोले तो चितकबरा पैदा हुआ। कैसा पैदा हुआ, चितकबरा। आपने देखा कि भाई साहब लाल के भी लक्षण नजर आ रहे हैं, सफेद के भी लक्षण नजर आ रहे हैं। बछड़ा आपको जो दिख गया चितकबरा दिख गया। ऐसा आपको पिल्लों गायों में आपको देखने को मिल जाता होगा कई बार, जब आपकी गाय सफेद हो और काले सांड से जो है उसका जो है जब मैथुन होगा तो वहां पर जो है जो जनरेशन अगली जनरेशन आएगी वो कैसी नजर आएगी, चितकबरी नजर आएगी। कुत्तों में ऐसा आपको बार बार देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं कोडोमिनेंस, सह प्रभावितता कहते हैं, कोडोमिनेंस कहते हैं। और इसका और एक एग्जांपल हो सकता है हमारा human blood group ABO. Human का जो एबीओ ब्लड ग्रुप है वो उसमें भी कोडोमिनेंस हमारी नजर आती है। कोडोमिनेंस कहां नजर आती है, वैसे खैर एबीओ हमारा मल्टीपल एलील के लिए ज्यादा सही है, उसको उसी के लिए बचा के रखते हैं, ठीक है।
ये समझ में आ गया। अच्छा, ये दूसरा हो गया कोडोमिनेंस। फिर मंकी मतलब मल्टीपल एलील। तो मल्टीपल एलील आपके सिलेबस में है नहीं, लेकिन इतना जान लो जब एक दो से ज्यादा एलील पाए जाएं, जैसे ABO blood group, ABO blood group होता है हमारा, ब्लड ग्रुप हमारा क्या होता है एबीओ, तो यहां पर या तो ए होना चाहिए या तो बी होना चाहिए, यहां पर तीन है, यानी ए तीन दो से ज्यादा एलील यहां पर काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब ये क्या है, मल्टीपल एलील का एग्जाम्पल है, मल्टीपल एलील का एग्जाम्पल है। अभी मैंने वो बताया था आपको, जो कलर बता रहा था ड्रोसोफिला की आंख का, वो भी मल्टीपल एलील का एग्जाम्पल था, ठीक है। इसके बाद अगला हम बात करेंगे लीथल जीन। क्या बात करेंगे, लिथैलिटी या लीथल जीन की बात करेंगे, जरा ये भी देख लेते हैं हम लोग। क्या बात करेंगे, लीथल जीन की बात करेंगे बच्चा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चौथा हमारा है लीथल, लीथल जीन। अब आप कहोगे लीथल का मतलब क्या होता है? लीथल का मतलब ही होता है कि मर जाना, ठीक है। लीथल का मतलब क्या है, डेथ हो जाना। अब डेथ हो जाना क्या होगा, बेसिकली आप अगर देखो लिथैलिटी का मतलब क्या है, अगर हम एक कैपिटल वाई स्मॉल वाई का क्रॉस, ये पहली पेरेंट है, ये हमारे क्या है पेरेंट में है, पेरेंट की कंडीशन में एक हमको कैपिटल वाई स्मॉल वाई मिल गया, ठीक है। इसका क्रॉस हमने कैपिटल वाई स्मॉल वाई से ही करवा दिया, ठीक है। दोनों में देख रहे हो, दोनों में एक कैपिटल एक स्मॉल है। इसका मतलब यहां पर जो पहली जनरेशन नजर आएगी, यहां पर एक तो कैपिटल वाई कैपिटल वाई वाले नजर आएंगे और दूसरे हमारे कैसे नजर आएंगे, दो हमारे नजर आएंगे कैपिटल वाई स्मॉल वाई, फिर कैपिटल वाई स्मॉल वाई, वही जो हमारा बनता था एफ वन में ही इतने नजर आ जाएंगे, और स्मॉल वाई स्मॉल वाई जो हमारा एफ टू में बनता था वो एफ वन में बनेगा। लेकिन आप अब ऐसी कंडीशन में क्या देखोगे बच्चा, अच्छा यहां पर ये नहीं, ये गड़बड़ हो गया, क्या गड़बड़ हो गया, यहां पर दोनों ये नहीं लेने हैं, यहां पर ये दोनों स्मॉल लेने हैं, दोनों वाई क्या लेनी है, स्मॉल लेनी है। अच्छा, ये हमने एफ वन जनरेशन में ऐसा देखा, क्या देखा एफ वन जनरेशन में भाई साहब, यहां पर जो हमने क्रॉस करवाया था पहली जनरेशन में, एक सेकेंड बालक, इन्होंने थोड़ा सा मामला गड़बड़ा दिया है आपकी बुक में, यहां पर आपका जो क्रॉस बनाया है वो बहुत गलत बनाया है, तो उस क्रॉस को आप लोग मत पढ़िएगा जो इन्होंने बनाया है। मैं आपको बताता हूं क्या कंडीशन है। मान लो आपने कैपिटल वाई स्मॉल वाई का क्रॉस किससे करा दिया, स्मॉल वाई स्मॉल वाई से करा दिया, ठीक है, स्मॉल वाई स्मॉल वाई से करा दिया। दो प्रकार की होती है लेथैलिटी, अभी बताऊंगा, ठीक है। अच्छा, तो यहां पर पहली जनरेशन में क्या बनेगा, या तो कैपिटल वाई के साथ स्मॉल वाई जाएगा या तो स्मॉल वाई स्मॉल वाई बनेगा। दो तरीके के लक्षण हमारे दिखेंगे, स्मॉल वाई स्मॉल वाई दिखेगा। अब ये जो हमारा कैपिटल वाई स्मॉल वाई बना है और जो हमारा ये स्मॉल वाई स्मॉल वाई बना है, ठीक है, अब इसका अगर हमने क्रॉस क्या करा दिया, इससे करा दिया, क्या करा दिया यहां पर टेस्ट क्रॉस करवा दिया, बैक क्रॉस करवा दिया, ठीक है, क्या करवा दिया, बैक क्रॉस करवा दिया। अब बैक क्रॉस की कंडीशन में बच्चा देखो क्या होगा, यानी कैपिटल वाई स्मॉल वाई की सेल्फिंग करवा दी हमने, ऐसे कह लो, बैक क्रॉस ना कह के यहां पर हम इसकी कह देंगे सेल्फिंग करवाना, क्या कह देंगे, यहां हमने इसकी करवा दी क्या, सेल्फिंग करवा दी। थोड़ा ध्यान देना, थोड़ा टिपिकल है ये। तो इसकी हमने जब सेल्फिंग करवा दी तो क्या बनेगा, कैपिटल वाई कैपिटल वाई बनेगा, कैपिटल वाई स्मॉल वाई बनेगा, फिर कैपिटल वाई स्मॉल वाई बनेगा, और एक फिर हमारा स्मॉल वाई स्मॉल वाई बनेगा, यही बनेगा। यहां आप देखो जरा, जब हम पेरेंट लेकर चले थे बच्चा, पेरेंट हम लेकर चले थे जब, तो हमारे पास यहां पर पेरेंट में एक को आपको दिख रहा है कैपिटल वाई, यहां एक दिख रहा है कैपिटल वाई, एक स्मॉल वाई, दोनों स्मॉल वाई दिख रहे हैं। लेकिन एफ और यहां पर आपने जब इसकी सेल्फिंग करवाई, जो हमारा ये बनकर आया था एफ वन में हमारा ये बनकर आया था, इसकी हमने सेल्फिंग करा दी, तो एफ टू जनरेशन में हमारा क्या देखने को मिल रहा है आपको, एक कैपिटल वाई कैपिटल वाई नजर आ रहा है, ठीक है, दो तो हमारे कैपिटल वाई स्मॉल वाई नजर आ रहे हैं, एक हमारा small Y small Y. Parent हम क्या लेकर चले थे, पेरेंट चूंकि हम लेकर चले थे small Y small Y parent था, और capital Y small Y parent था, यानी हमारे पास एक भी capital Y capital Y parent था ही नहीं। तो एक्चुअल में ये कैपिटल वाई कैपिटल वाई जो आएगा ये कभी भी सर्वाइव नहीं करेगा, इसकी क्या हो जाएगी, इसकी हो जाएगी डेथ हमेशा, ठीक है। तो दो हमारे ये बनेंगे कैपिटल वाई स्मॉल वाई वाले, और एक हमारा ये रेसेसिव वाला बनेगा, क्लियर। ये हमारा हो गया। ऐसी कंडीशन में हमारा जब डोमिनेंट डेथ कर जाता है तो इसे हम क्या बोलते हैं, इसे हम बोलते हैं डोमिनेंट लेथैलिटी। क्या बोलते हैं, डोमिनेंट लिथैलिटी बोलते हैं। क्या बनेगा रेशियो, टू रेशियो वन बनेगा, ठीक है, टू रेशियो वन बनेगा। वहीं अगर मैं बात करूं रेसेसिव लेथैलिटी की, रेसेसिव लेथैलिटी की, तो रेसेसिव मर जाएगा तो रेशियो बनेगा वन रेशियो टू। कैसे, अब मान लो, यही मैं रिवर्स एक और समझा देता हूं क्योंकि ये समझने में थोड़ा दिक्कत आई होगी तो फिर से मैं समझा देता हूं। मान लो मैं क्रॉस करवाता किसका, कैपिटल वाई स्मॉल वाई का क्रॉस मैंने करवाया कैपिटल वाई कैपिटल वाई से, क्लियर। पहली जनरेशन में क्या बनेगा, कैपिटल वाई स्मॉल वाई बनेगा और दो एक हमारा कैपिटल वाई कैपिटल वाई, दो तरीके के पौधे बनेंगे। अब इसकी हमने क्या करवा दी, सेल्फिंग करवा दी, इसकी हमने क्या करवा दी, सेल्फिंग करवा दी। अब सेल्फिंग से आपको क्या मिलेगा जरा देखो, कैपिटल वाई स्मॉल वाई की सेल्फिंग हो रही है तो कैपिटल वाई स्मॉल वाई है, ये कैपिटल वाई स्मॉल वाई है। जनरेशन में हमारा क्या नजर आएगा, पहले हमारा कैपिटल वाई कैपिटल वाई नजर आया, दूसरा हमारा कैपिटल वाई स्मॉल वाई, दो ठो नजर आएंगे, कैपिटल वाई स्मॉल वाई फिर नजर आएगा, और फिर हमारा स्मॉल वाई स्मॉल वाई नजर आएगा। अब ये बताओ जो ये स्मॉल वाई स्मॉल वाई यहां बन रहा है, क्या यहां आप जब पेरेंट लेकर चले थे तो आपके पास एक भी कैप था स्मॉल वाई? यहां देखो, यहां पर कोई स्मॉल वाई वाला नहीं था, यहां पर भी कोई स्मॉल वाई वाला नहीं था, तो ऐसी कंडीशन में ये क्या कर जाएगा, डेथ कर जाएगा। डेथ कर जाएगा तो रेशियो क्या बनेगा, वन रेशियो टू बनेगा। तो लिथैलिटी का हमेशा रेशियो क्या बनेगा, या तो टू रेशियो वन बनेगा या तो वन रेशियो टू बनेगा।
टू रेशियो वन बनेगा जब डोमिनेंट मर जाए तो इसे हम डोमिनेंट लेथेलिटी कह देंगे, वन रेशियो टू बनेगा जब रेसेसिव मर जाए तो इसे हम रेसेसिव लेथेलिटी कह देंगे। क्लियर, लीथल जीन हो गया। बात समझ में आ गई कि नहीं बता दो जरा। इन्होंने बनाया यहां पर, लेकिन आप अच्छा समझा नहीं पाए हैं, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूं। इन्होंने सीधे सेकंड स्टेज को ही स्टार्ट कर दिया, इसलिए आपकी समझ से परे हो जाएगी वो चीज। इन्होंने बनाया है, ऐसा नहीं कि बनाया नहीं है। देखो ये यहां पर देखो बनाने का प्रयास किया है, ठीक है, लेथेलिटी इन्होंने बनाने का प्रयास यहां पर किया है, लेकिन इन्होंने क्या किया, सीधे यहां पर एफ वन के बाद की कंडीशन दिखा दी, उसके पहले की कंडीशन ही नहीं दिखाई, ठीक है। तो एफ टू में इन्होंने दिखाया कैपिटल वाई कैपिटल वाई है, कैपिटल वाई स्मॉल वाई है और स्मॉल वाई स्मॉल वाई है, ठीक है। तो जो आपके पास नहीं रहेगा वो डेथ हो जाएगा, तो टू रेशियो वन या वन रेशियो टू आपको बन जाएगा ये रेशियो। इतना ध्यान रख लो फिलहाल, इतना समझ में आपको आ जाना चाहिए लेथेलिटी में। अब लास्ट हमारा बचा डोमिनेंस रेशियो, डोमिनेंस या आपको कंप्लीट डोमिनेंस कह ले। तो कंप्लीट डोमिनेंस में आप जो सिंपल हमारा इंटरेक्शन होता था, कंप्लीट डोमिनेंस में थ्री रेशियो वन बनता था, वही हमारा कंप्लीट डोमिनेंस है, उसमें कुछ आपको अलग से पढ़ने की आवश्यकता है नहीं, ठीक है। कंप्लीट डोमिनेंस में क्या है, एक सेकेंड, कंप्लीट डोमिनेंस में क्या है, in their condition one allele completely suppress और दूसरा हमारा दिख जाएगा, तो रेशियो इसका थ्री रेशियो वन बन जाएगा, जो कि हमारा नॉर्मली बनता ही था, ठीक है। तो अब हमने जो सारे बताए सबका रेशियो मैं एक बार में आपके सामने लिख देता हूं। सारे मैंने बता दिए हैं किसके, एलीलिक इंटरेक्शन के, किसके, एलीलिक इंटरेक्शन जो मैंने सारा बता दिया है। कौन कौन सा पहला बताया है, इनको मंकी ले दो, यानी incomplete, incomplete dominance, incomplete dominance पहला था, दूसरा कोडोमिनेंस था, तीसरा मल्टीपल एलील था, चौथा लीथल जीन था और पांचवा हमारा डोमिनेंस था या कंप्लीट डोमिनेंस था। इनकम्प्लीट डोमिनेंस में रेशियो बनेगा वन टू वन, हमेशा वन टू वन का रेशियो बनेगा हमेशा। फिर से लिख, मिटा के लिख देता हूं अच्छे से, साफ साफ बने। हमेशा रेशियो क्या बनेगा, एक रेशियो दो रेशियो एक का बनेगा। सेम हमारा कोडोमिनेंस में भी बनेगा एक दो एक का। यहां पर मैंने कहा था एक हमारा लाल, दो पील, दो पिंक बन गए, एक सफेद बन गया। यहां मैंने कहा एक हमारा सफेद, दो हमारे चितकबरे और एक हमारा कैसा बन गया, सफेद, यानी एक लाल बन गया, एक सफेद बन गया, दो चितकबरे बन गए। मल्टीपल एलील में मैंने कहा था ABO blood group, ABO blood group हमारा क्या हो जाएगा, मल्टीपल एलील का एग्जाम्पल हो जाएगा। लीथल में हमारा दो तरीके का बन सकता है, या तो वन रेशियो टू बन सकता है जिसे हम रेसेसिव एलील कहेंगे, रेसेसिव लेथल कहेंगे, और टू रेशियो वन भी बन सकता है जिसे हम डोमिनेंट लेथेलिटी कहेंगे। और डोमिनेंस में हमारा जो सिंपल थ्री रेशियो वन बनता था वो तो बनेगा ही बनेगा। क्लियर, यहां तक आपको कोई समस्या हो तो बताओ। एलीलिक इंटरेक्शन हमारा हो गया कंप्लीट, ठीक है।
अच्छा, इसके बाद छोटे छोटी दो टर्म और हैं, उसके बाद नॉन एलीलिक इंटरेक्शन हम लोग आज नहीं पढ़ेंगे, वो हम लोग कल पढ़ेंगे, लेकिन छोटे छोटे दो टर्म हैं, यहां से नॉन एलीलिक से क्वेश्चन आते भी हैं तो उसको हम कल कल पढ़ेंगे, समझा के थोड़ा सा बताऊंगा मैं। वैसे आता रेशियो ही है, लेकिन मैं थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करूंगा जिससे आपको ये रेशियो भी याद रहे और समझ में भी आ जाए कैसे रेशियो बनता है। क्लियर? अच्छा, लेकिन उससे पहले एक शब्द मैं बताऊंगा जो आपसे बार बार क्वेश्चंस में आता है। दो तीन शब्द हैं, जैसे मान लो अगर एक जीन, अगर एक जीन एक कैरेक्टर दर्शाता है, तो एक जीन अगर सिर्फ एक कैरेक्टर दर्शाता है तो यह कहलाता है हमारा, ये जीन हमारा कहलाता है मोनोजीन। क्या कहलाता है? मोनोजीन। और ये कैरेक्टर हमारा जो कहलाता है ये कहलाता है क्वालिटेटिव कैरेक्टर, क्वालिटेटिव कैरेक्टर। ध्यान देते रहना भैया, शब्द आते हैं सारे। अगर अगर दो या दो से अधिक जीन, ये क्या है? ज्यादा जीन है, ठीक है, ये क्या है? अधिक जीन है, तो इसे हम क्या कहेंगे? पॉलीजीन। पॉलीजीन यानी दो या दो से अधिक जीन मिलकर एक कैरेक्टर बनाए, क्या करें? एक कैरेक्टर बनाए, तो ऐसा कैरेक्टर कहलाता है क्वांटिटेटिव कैरेक्टर। क्या कहलाता है? क्वांटिटेटिव कैरेक्टर, ठीक है। पॉली, और ऐसा जीन कहलाएगा पॉलीजेनिक, ठीक है। पॉलीजेनिक से क्वांटिटेटिव कैरेक्टर्स बनते हैं। और इसके बाद जो अगला क्वेश्चन पूछा जाता है, ये हमारा भाई साहब एक जीन, यानी एक जीन जब क्या करे, मल्टीपल कैरेक्टर दिखाए, एक जीन ही क्या कर रहा है, मल्टीपल कैरेक्टर दिखा रहा है, तो ऐसे जीन को हम बोलते हैं क्या, ऐसे प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, पिलियोट्रॉपी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पिलियोट्रॉपी बोलते हैं। क्वेश्चन पूछा जाता है, कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। मैंने कहा वन जीन, वन जीन अगर वन कैरेक्टर दर्शा रहा है तो ऐसे जीन को बोलेंगे मोनोजीन और कैरेक्टर को बोलेंगे क्वालिटेटिव। बहुत सारे जीन मिलकर एक कैरेक्टर दिखा रहे हैं तो इसे हम पॉलीजीन बोलेंगे, क्वांटिटेटिव कैरेक्टर बोलेंगे। जब एक जीन बहुत सारे कैरेक्टर प्रदर्शित कर रहा है तो उसे हम बोल देंगे पिलियोट्रॉपी, ठीक है। जब एक सिंगल जीन एक से ज्यादा जो है कैरेक्टर दिखाए तो उसे हम क्या बोल देते हैं, पिलियोट्रॉपी बोल देते हैं। अच्छा, ये याद करने के लिए आप क्या करोगे, जब मान लो आपके यहाँ एक ही लड़का होगा तो उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होगी, आप उसकी परवरिश करोगे तो बहुत क्वालिटेटिव परवरिश करोगे। जब बहुत सारे बच्चे आपके हैं, ठीक है, तो आप क्या करोगे, उनकी क्वांटिटी ही ज्यादा होगी, क्वालिटी आप नहीं दे पा रहे हो, तो वो कैरेक्टर हो जाएगा क्वांटिटेटिव कैरेक्टर। ऐसे आप बात कर सकते हो इसको भी, ठीक है। अच्छा, इसके बाद और कोई शब्द अगर अब देखो बच्चा जो है वो, वैसे तो आप में तो बस इतना ही लिखा है, मैं आपको चाहूं तो नॉन एलिलिक में ऐसे सिर्फ फार्मूला बता के बता दूं। अच्छा चलो बता ही देता हूं क्या आप क्वेश्चन छोड़ना है, लिंकेज कल से स्टार्ट करेंगे, समय थोड़ा सा बचा है अपने पास, लिंकेज हम लोग कल से स्टार्ट करेंगे। तो नॉन एलिलिक इंटरेक्शन भी मैं बता देता हूं आपको।
नॉन एलीलिक इंटरेक्शन मैं बता देता हूं, अगर आपको डिटेल में पढ़ने की आवश्यकता होगी, ठीक है, डिटेल में पढ़ने की आवश्यकता होगी तो बताना आप। वैसे मैं बता देता हूं क्वेश्चन सिर्फ रेशियो आता है। नॉन एलीलिक इंटरेक्शन आप कैसे याद करोगे, तो इसके लिए आपको यहां पर मैंने कहा डाई हाइब्रिड क्रॉस होगा। पहली बात तो क्या होगा, डाई हाइब्रिड क्रॉस होगा, मैंने पहले बताया था। तो यहां पर जोड़ के हमेशा 16 आना चाहिए, यानी 16 लक्षण हमारे बनने चाहिए डाई हाइब्रिड क्रॉस में। वो मोनोहाइब्रिड था तो वहां देखो हमेशा चार बन रहे थे, एक दो एक तभी ये जोड़ के चार बना, एक दो एक ये भी चार बना। यहां पर एक डेथ हो जा रहा था इसलिए तीन बना था, तीन एक ये भी चार बना था, ठीक है। यहां जब डेथ हो जा रहा था इसलिए तीन बन रहा था लीथल में। यहां हमेशा सोलह बनेगा। डाई हाइब्रिड क्रॉस के लिए आपको याद क्या करना है, सिंपल सा फार्मूला याद कर लेना है हमारा बनाया हुआ। आईसीएसई बोर्ड के, आईसीएसई बोर्ड के दिल्ली पब्लिक स्कूल के बच्चे बहुत कलाकार हैं, आईसीएसई डीपीएस, ठीक है, आपको इतना याद कर लेना, आईसीएसई बोर्ड के दिल्ली पब्लिक स्कूल के बच्चे बहुत कलाकार हैं, तो आईसीएसई डीपीएस आपने याद कर लिया, ठीक है। तो अगर मैं बता दूं इसका फुल फॉर्म तो आप याद कर लो, I for हो गया इनहिबिटरी, इनहिबिटरी, ठीक है, सी आई सी एस ई, ठीक है, दिल्ली पब्लिक स्कूल यानी डीपीएस, ये हो गया इनहिबिटरी, फिर हो गया कॉम्प्लीमेंट्री, कॉम्प्लीमेंट्री हो गया, कॉम्प्लीमेंट्री के बाद हो गया सप्लीमेंट्री, सप्लीमेंट्री हो गया, फिर हो गया इपस्टैटिस, क्या हो गया इपस्टैटिस, फिर हो गया डुप्लीकेट, क्या हो गया डुप्लीकेट, फिर हो गया पॉलीमॉर्फिक, क्या हो गया पॉलीमॉर्फिक, और ये हो गया हमारा सिंपल इंटरेक्शन। सिंपल इंटरेक्शन आपको पता है जो होता था एक्चुअल में, सिंपल इंटरेक्शन क्या होता था मेंडल के अनुसार, nine ratio three ratio three ratio one, यही होता था, ये सिंपल इंटरेक्शन हो गया। अब यही हमारा अलग अलग तरीके से अलग अलग होगा, एक्सप्लेन मैं चाहोगे तो आगे कर दूंगा फिर, लेकिन अभी बस आपसे पूछा क्या जाता है कि रेशियो, तो इनहिबिटरी में होता है तेरह तीन, कॉम्प्लीमेंट्री होता है नौ सात, सप्लीमेंट्री होता है नौ तीन चार, एपिस्टेटिस होता है बारह तीन एक, डुप्लीकेट होता है पंद्रह एक, पॉलीमॉर्फिक होता है नौ छह एक। जोड़ने पर हमेशा आना चाहिए सोलह, इतनी बात आपको होनी चाहिए पता। देखो तेरह तीन मैंने किया सोलह हो गया, कॉम्प्लीमेंट्री नौ सात सोलह हो गया, सप्लीमेंट्री नौ तीन चार सोलह हो गया, बारह तीन एक एपिस्टेटिस सोलह हो गया, डुप्लीकेट पंद्रह एक सोलह हो गया, नौ छह एक पॉलीमॉर्फिक ये भी सोलह हो गया, और नौ तीन तीन एक हमारा सिंपल इंटरेक्शन होता है वो भी जोड़ पे सोलह ही आता है। ये हमारे जो है बेसिकली आपको याद करने हैं क्या जीन इंटरेक्शंस, लेकिन आप चाहोगे तो इसका एक्सप्लेनेशन मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा अगली क्लास में। वैसे मैं वैसे तो मैं अगली क्लास में आपको नई सब्जेक्ट पर ही स्टार्ट करूंगा, लिंकेज पर ही लेकर जाऊंगा, क्योंकि अपने पास समय की कमी है और क्वेश्चन सिर्फ रेशियो का आएगा, इससे आप निश्चिंत रहें। एक्सप्लेनेशन से क्वेश्चन नहीं आएगा, लेकिन आप चीजों को समझ जाते हो तो आपको याद करना आसान हो जाता है। ठीक है, आज के लिए हम लोग इतने रखेंगे, फिर हम लोग मिलते हैं कल। तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार, शुभ रात्रि आप सभी को। और कोई समस्या हो तो बता दो, एक मिनट आपको मैं टाइम दे देता हूं, जिससे आपको अगर कोई दिक्कत होती है तो आप बता सकते हो। ठीक है।
सारा देखो मैंने बता दिया, पॉलीमॉर्फिक पॉलीमेरिक हमारा नौ छह एक हो गया, डुप्लीकेट पंद्रह एक हो गया, ठीक है, और इनहिबिटरी तेरह तीन हो गया, डोमिनेंट हमारा बारह तीन एक हो गया, इसे हम इपास्टेटिस कहते हैं, बारह तीन एक। रेसेसिव इपास्टेटिस को हम सप्लीमेंट्री भी बोलते हैं, रेसेसिव इपास्टेटिस को हम क्या बोलते हैं, सप्लीमेंट्री बोलते हैं, सप्लीमेंट्री बोलते हैं। और सप्लीमेंट्री नाम से ही आता है आपका ये क्वेश्चन, रिसेसिव इनहिबिटरी से नहीं आता, सप्लीमेंट्री से ही क्वेश्चन हमेशा आएगा, यह ध्यान रखना आप, ठीक है। चलो कोई दिक्कत बताओ जरा। चलो ठीक है, मुझे लगता है मैं जितना क्लियर कर देता हूं आप लोग को दिक्कत कोई रह नहीं जाती उसके बाद। लिंकेज और क्रॉसिंग ओवर हमारा अगला चैप्टर है जो हम लोग कल स्टार्ट करेंगे। कल स्टार्ट क्या करेंगे, लिंकेज और क्रॉसिंग ओवर छोटा सा चैप्टर है, वैसे भी लिंकेज मैंने थोड़ा सा आपको बता ही दिया था, क्रॉसिंग ओवर से रिलेट करके आपको बस समझाना है। उसके बाद सेक्स लिंक जीन हमारा एक कैरेक्टर है, ये भी हम कल कंप्लीट करेंगे। साइटोप्लाज्मिक एक्स्ट्रा न्यूक्लियर इनहेरिटेंस भी हम लोग कल कंप्लीट करेंगे। कल हम लोग ये तीन चैप्टर कंप्लीट करने के बाद परसों हम लोग मोड ऑफ रिप्रोडक्शन और पॉलिनेशन कंट्रोल पर जाएंगे, जहां से क्वेश्चन सर्वाधिक आने के चांसेस आपके हर पेपर में रहते हैं, ठीक है। कल वाला लिंकेज, क्रॉसिंग ओवर और ये सारी चीजें खत्म करने के बाद हम लोग परसों से, परसों हमारा जो टॉपिक होगा बहुत इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। और मुझे लगता है इसके बाद हमारा जो है, जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक यही है पॉलिनेशन वाला, ये बहुत बड़ा टॉपिक भी है, एक क्लास पूरी पूरी इसमें जाएगी। इसके बाद क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव कैरेक्टर जो मैंने अभी थोड़ा सा समझाया है, इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन करना होगा तो करूंगा, नहीं तो फिर selection of self pollinated crops एक टॉपिक है, और फिर हाइब्रिडाइजेशन हमारा जो है दूसरा टॉपिक है। तीन क्लासेस चार और बची हैं इसकी, लेकिन अब हमको लग रहा है यही कंप्लीट करवाना बहुत मुश्किल हो जाएगा अपने लिए आ, पेपर से पहले, ठीक है, क्योंकि 28 को ज्यादातर लोगों की ट्रेन है, मेरी 29 को ट्रेन है, तो 28 को हम लोग जो है कंप्लीट, 28 तक ही जितना पढ़ाना होगा पढ़ाकर निकल जाएंगे। दो videos on plant breeding also, हाँ मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं खत्म कर दूं उसको।